हेलो दोस्तों, LDCE railway tech and mathematics में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग हुबली डिवीजन का क्वेश्चन और आंसर को देखेंगे, जो LDCE JE के अंतर्गत, कोटा के अंतर्गत पूछा गया था, जिसका एग्जाम जो है 12/11/2021 को हुआ था। इसका फर्स्ट पार्ट जो है बना दिया गया है, जो 1 से 50 तक, 51 से हम चलेंगे आगे। चलिए देर न करते हुए हम क्वेश्चन पर चलते हैं। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 51 में क्या कह रहा है कि लोडेड स्थिति में बॉक्सन वैगन का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है। देखिए यहाँ पर कंडीशन क्या लगाया है कि लोडेड स्थिति में, ठीक है, तो आप लोग को लोडेड और इम्पीटी मतलब कि लोड और खाली दोनों स्थिति में आप लोग को पिस्टन स्ट्रोक को याद कर लेना चाहिए। जो भाई PDF लिए हैं वो wagon डायमेंशन वाला जो PDF है वो पढ़ेंगे, उसमें सारे के सारे दिया हुआ है, जबकि मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट कुछ जो है बता देते हैं। तो देखिए इसका आंसर तो 130 है, लेकिन इसके साथ साथ जो है मेरे आवाज़ को सुन करके आप लिखेंगे, मैं उतना तो नहीं लिख पाऊंगा। जैसे कि यहाँ पर एक बॉक्सन दिया है, उसके बाद में कोमा दे करके लिखें बॉक्सन एच एस, बॉक्सन इसमें लगा दीजिएगा एच एस, बॉक्सन एच एस, फिर कोमा दीजिए बी सी एन, कोमा दीजिए बी सी एन एच एस और बी सी एन ए, कोमा दीजिए, फिर उसके बाद में B R N, B R N A, B T P G L N, ठीक है, इतना जो लिखाया इस सभी का जो है इम्पीटी कंडीशन में, इम्पीटी कंडीशन में जो है पचासी, पचासी एम एम प्लस माइनस दस होता है, ठीक है। और लोडेड स्थिति में जो आपने देखा यहाँ पर 130 प्लस माइनस दस एम एम होता है, ठीक है। अभी हमने जो लिखाया बॉक्सन, बॉक्सन H S, B C N, B C N H S, B C N A, B R N, B R N A, B T P G L N, इसका जो है इम्पीटिंग कंडीशन में आपको 85 प्लस माइनस दस और लोडेड स्थिति में 130 प्लस माइनस दस होता है। इसको आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। और एक आता है बॉक्सन एच एल, देखिए ऊपर हमने बताया बॉक्सन, बॉक्सन एच एस, उस इसमें जो मैंने लिखाया था तो बॉक्सन एच एस था, ठीक है, एच एस, लेकिन ये दूसरी, दूसरे लाइन में लिखिए कि बॉक्सन एच एल और B C N H L, यहाँ पर दोनों में एच एल लगा हुआ है, ठीक है ना, बॉक्सन एच एल और B C N H L, ठीक है। तो इसमें भी, इसमें भी इम्पिटी कंडीशन में जो है पचासी।
पचासी एम एम प्लस माइनस दस एम एम होता है, इतना ही होता है, ठीक है। लेकिन लोडेड स्थिति में इसका जो है अलग होता है 120 प्लस माइनस दस एम एम, ठीक है। तो इसमें 120 हो जाता है, इसमें 130, लेकिन एमपीटी में क्या हम बता रहे हैं, पिस्टन स्ट्रोक बता रहे हैं, ठीक है। तो पिस्टन स्ट्रोक जो है इसमें जो है पचासी दोनों में है, लेकिन लोडेड स्थिति में अलग अलग है, ठीक है। बीसीएन एचएल और बॉक्सन एचएल का, ठीक है। और तीसरा स्थिति में आप लिख, तीसरे नंबर क्वेश्चन में लिखिए कि बी एल सी यानी बोगी लोक कंटेनर और बी एल एल, ठीक है। तो इसका जो है इम्पीटी कंडीशन में जो है, इम्पीटी में जो है पंचानवे प्लस माइनस दस एम एम होता है, ठीक है। और लोडेड स्थिति में जो है इसका 120 प्लस माइनस दस एम एम होता है, ठीक है। तो इस टाइप से जो है इंपोर्टेड जो है तीन ठो लिखा है, इससे इसमें से भी पूछ देता है। चार नंबर में लिखिए, चार नंबर में सबसे ज्यादा जो पूछता है B V Z C, B V Z C, ठीक है। तो इसका जो है इम्पीटी कंडीशन में ही ज्यादा पूछता है, इसमें तो लोड तो होता नहीं है। बी वी जेड सी जो ब्रेक बैंड जो पीछे जो लगा होता है जिसपे गार्ड लोग जो रहते हैं, तो इसमें लोडेड कंडीशन तो होता नहीं है। तो इम्पीटी या लोडेड जो भी कुछ भी लिख सकते हैं, उसमें एक ही होता है, याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा यह क्वेश्चन रिपीट होता है, ठीक है। सत्तर प्लस माइनस दस एम एम, ठीक है, बी वी जेड सी, ठीक है। और एक आता है पांच जो ज़्यादातर पूछा जाता है, देखिए पढ़ने के लिए तो बहुत कुछ है, लेकिन वहीं पढ़िए जो आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं कि आपको पास पढ़ने के लिए उतना टाइम नहीं है, ठीक है, ड्यूटी भी जाना है, बहुत सारे काम है, जानते हैं। तो एक होता है बी वी जेड आई, ठीक है। तो बी वी जेड आई में जो है आपका ICF का जो है आ, सिलेंडर जो है लगा रहता है, इसलिए इसमें हो जाएगा बत्तीस प्लस माइनस वन एम एम, ठीक है। और एक जिसे कि अब तो हो ही गया ये ये माल बैगन का जो मतलब जो इम्पोर्टेड है उसको हमने यहाँ पर बताने का प्रयास किया, ठीक है। तो इसको जो है कॉपी में आप लोग लिख लेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आप लोग को बताए हैं जो इंपॉर्टेंट है। लिखने के लिए तो बहुत सारा है, बॉक्स एन है, बॉक्स एन जेड आई है, और क्या बोलते हैं एम बी बी एस है, बहुत तरह का है, ठीक है, <clears throat> एम बी एस बहुत है, लेकिन जितना एग्जाम में आते हैं वहीं पढ़ने का प्रयास कीजिए, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बावन, वैगन के ट्विन पाइप ब्रेक सिस्टम में ब्रेक पाइप का रंग, कल भी हमने बताया था कि ब्रेक पाइप का रंग, देखिए बीपी का बीपी मतलब कि ब्रेक पाइप, बीपी का जो है आपको ग्रीन होता है और एफपी का जो है इसका व्हाइट होता है, ठीक है, व्हाइट, व्हाइट कलर का इसका कट ऑफ एंगल को या पाइप को जो है पहचानने के लिए उसको कलर कर दिया जाता है। और बीपी का प्रेशर अगर पूछता है तो पाँच के जी, पाँच के जी पर सी एम स्क्वायर और एफपी का जो है आपको छः के जी पर सी एम स्क्वायर होता है, ठीक है। तो आप लोग इसे भी नोट कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन। क्वेश्चन नंबर तिरपन में क्या कह रहा है कि पी, पीएम, पीएम का फुल फॉर्म या पूछ रहा है, ठीक है। तो पीएम का मतलब ये नहीं समझिएगा प्राइम मिनिस्टर, ठीक है ना, प्रधानमंत्री यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर आपका टेक्निकल क्वेश्चन है, <laughs> ठीक है ना। चलिए, तो पीएम का फुल फॉर्म हो जाता है प्रेडिकल मेंटेनेंस, अर्थात इसका ए नंबर इसका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चौवन नंबर में देखिए, जब ब्रेक इंडिकेटर रेड शो दिखाता है तो ब्रेक होगा। देखिए हम कल भी इसको, कल के मतलब कि इसके जस्ट पीछे जो वीडियो जो बनाए हैं इसका पार्ट वन, उसमें भी देखेंगे तो पूरा डिटेल में इसको समझाया गया है, ठीक है। जब रेड शो करेगा तो ब्रेक क्या होगा, अप्लाई होगा। देखते हैं जब सफर करते हैं सिंगल आगे जब रेड दिखाई देता है तो ब्रेक अप्लाई होता है, अर्थात गाड़ी रुक जाती है, ठीक है। और जब आपका जो है ए, क्या बोलते हैं ग्रीन अगर शो करता है तो आपका ब्रेक क्या होगा, रिलीज पोजीशन में होगा, ठीक है, अर्थात गाड़ी चलता रहेगा, ठीक है। आगे देखिए, अब आप कहिएगा देखिए यहाँ पर रेड होता है एक ग्रीन होता है, ठीक है, और एक येलो कलर का भी देखते हैं, सिंगल में येलो कलर भी होता है जब आप सफर करते हैं तो देखिए ग्रीन रेड का मतलब होता है कि गाड़ी को रोकिए, अप्लाई हो जाएगा, और ग्रीन का मतलब है कि एकदम लाइन क्लियर है, आप एकदम अपने रफ्तार में जाते रहिए। और येलो का मतलब यह होता है कि गाड़ी तो चलेगा ही लेकिन धीरे धीरे, ठीक है, सावधान हो जाइए, मतलब कि गाड़ी चलेगा लेकिन धीरे धीरे, ठीक है, येलो का मतलब वही होता है। चले आगे बढ़ते हैं। और पचपन में क्या करें कि औसत वेतन पर अधिकतम दिनों की छुट्टी को संचित किया जा सकता है। औसत वेतन पर जो है अधिकतम कितना छुट्टी जो है आप संचित कर सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं, तो आप सभी लोग जानते हैं कि तीन सौ दिन तक औसत वेतन का मतलब हुआ, यहाँ पर लिखा है कि leave on of leave on average pay, अर्थात एल ए पी जो है, L A P leave average pay जो है आप तीन सौ दिन तक जमा कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर होता है एक L A L H L H यहाँ एच होता है, एल एच ए पी, ठीक है, L H P leave half average pay, ठीक है। तो ये जो है आप कितना इकट्ठा कर सकते हैं, तो इसका होता है अनलिमिटेड, ठीक है, आप कितना ही जमा कर सकते हैं, इसके लिए कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
कह रहा है कि एक कोच में एसी के रूप में खड़ा है, एसी के रूप में क्या खड़ा है या इसके बारे में यह बात कर रहा है, ठीक है। तो एसी का मतलब होता है एयर कंडीशन, ठीक है, जो आपके यह क्वेश्चन में इसका आंसर है एयर कंडीशन, ठीक है। लेकिन एसी के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो करता है बार बार, शायद आप लोग कंफ्यूज कर जाते होइएगा, उसके बारे में आप लोग सुन लीजिए, ठीक है। हो सके तो कॉपी में मैं जब भी मैं वीडियो बनाता हूं तो मैं यही बात बोलता हूं कि जो भाई टेस्ट देते हैं उनको वीडियो बनाने के बाद में टेस्ट जो है अपना नोट्स तैयार करेंगे, और जो भी क्वेश्चन हम यहाँ पर आपने टेस्ट में दिया तो एक ही क्वेश्चन आपको मिला, लेकिन जब वीडियो देख करके आप जब नोट्स तैयार करेंगे तो उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो मैं जितना भी क्वेश्चन मैं बताऊंगा उस क्वेश्चन को वहां पर नोट दे करके नोट देंगे और यहाँ पर तीर का निशान बना करके इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है हम वीडियो में जो बोलते हैं उसको आप लिख लेंगे, ठीक है, क्योंकि रिलेटेड क्वेश्चन आप ढूंढने में आपको बहुत परेशानी होगा, ठीक है। इस तरह करके अच्छा से अच्छा तैयारी होगा और विशेष समस्या जो भी है मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे, समस्या का समाधान आपका हो जाएगा, ठीक है। बाकी देखिए एक कोच में एसी के रूप में देखते हैं, एसी का मतलब एयर कंडीशन होता है, ठीक है। तो इसमें तो सिंपल सी बात है, लेकिन यहाँ पर एक और क्वेश्चन करता है कि LHB कोच के आरएमपीयू, देखिए एसी जो आप कहिएगा कि एसी कहाँ लगा रहता है तो छत में ऊपर लगा रहता है, ठीक है, छत के ऊपर, ठीक है। और इसको हम बोलते क्या है तो इसको हम लोग बोलते हैं आरएमपीयू, ठीक है। क्या बोलते हैं, इधर लिख देते हैं आरएमपीयू, ठीक है, रूफ माउंटेड पैकेज यूनिट, ठीक है, रूफ माउंटेड कुछ कहीं कहीं इसका फुल फॉर्म भी पूछ देता है कि आरएमपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो roof mounted roof mounted package unit, ठीक है। तो इसके बारे में क्वेश्चन करता है कि LHB कोच के आरएमपीयू में प्रयुक्त निर्दिष्ट रेफ्रिजरेटर या रेफ्रिजेंट कौन सा है, आरएमपीयू में रेफ्रिजेंट कौन सा लगा होता है, तो इसके बारे में आप देखिए, इसको जो है थोड़ा सा मिटा करके आरएमपीयू, ठीक है। तो इसमें जो है मतलब कौन सा रेफ्रिजरेंट लगा रहता है, तो हम ये भी आपको बात बता दें कि कहीं कहीं आपको मिलता है आर आर बाईस और कहीं कहीं मिलता है आर चार सौ सात सी, ठीक है। कौन सा रेफ्रिजरेंट लगा आरएमपीयू जो होता है, जो रूफ माउंटेड पैकेज यूनिट जो एसी जिससे चलता है, तो उसमें कौन सा रेफ्रिजरेंट लगा हुआ है, रेफ्रिजेंट, ठीक है, रेफ्रिजरेंट, ठीक है। तो यह दोनों आपको ऑप्शन में देखने को मिलता है। देखिए यहाँ पर आपको हम कंफ्यूज को दूर करने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए दोनों ऑप्शन एक साथ आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर इसमें से ए और ए जो भी कोई आपको मिल जाए दोनों मार सकते हैं, ठीक है, क्योंकि दोनों होता है, ठीक है। अगर हमने अभी बताया कि दोनों ऑप्शन में साथ में नहीं रहेगा, लेकिन आप कहिएगा कि सर कहीं दोनों साथ में हो जाए तो हम क्या करेंगे? तो अगर दोनों साथ में अगर दोनों ऑप्शन आपको दिख जाए तो आप 407 सी वाला मारेंगे, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डीपली क्वेश्चन मैं बता रहा हूं, जो कि जल्दी आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। पहले आप आरएमपीयू का फुल फॉर्म लिख लीजिएगा, रूफ माउंटेड पैकेज यूनिट, इसमें कौन सा रेफ्रिजरेंट लगा हुआ है, तो एक में होता है आर आर बाईस और दूसरा होता है आर चार सौ सात सी, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, तो अगर दोनों साथ में ऑप्शन अगर मिल जाए तो 407 वाला मारेंगे, या दोनों में से कोई एक ही मिल जाए तो आप मार दीजिएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे कॉपी में 100% लिख लेंगे, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं। चलिए, कोच की लाइट क्या लिखा है, लाइट एटिलाइजेशन श्रेणी का कोडल लाइफ। देखिए लाइट प्रकाश उपयोग जो होता है इसका 40 वर्ष होता है, ठीक है ना, ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन जो है बार बार पूछा जाता है, ठीक है। बीएम क्वेश्चन इस पर मैं लिख देता हूँ, बोर्ड मॉडल, ठीक है। तो ये बहुत ही मतलब कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। लाइट प्रकाश उपयोगी श्रेणी वाला जो होता है उसका कोडल लाइफ जो है आपको 40 ईयर होता है, ठीक है। अब 40 ईयर जो है इसके बारे में हम अगर आपको डिटेल रूप से अगर बता दें तो आप जानते हैं, देखिए प्रकाश उपयोग वाला जो है आपको क्या बोलते हैं ICF के लिए क्वेश्चन है, ICF का क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप जानते हैं कि ICF का कोडल लाइफ जो है 25 वर्ष होता है। कितना होता है? 25 वर्ष होता है। जब वह 25 वर्ष का हो जाता है उसके बाद में जो वह क्या बोलते हैं उसको मरम्मत जो रिहेबिटेशन जो किया जाता है, फिर से उसको जो मतलब बनाया जाता है लाइफ उसका जब समाप्त होने के बाद में, तो उसको ठीक ठाक करके उसको प्रकाश उपयोग मतलब उसमें फिर से जो है नए नए मतलब कि पार्ट पुर्जा जो है जो टूटा फूटा रहता है, जो कंडम हो जाता है, उसको निकाल करके फिर से उसको बनाया जाता है, ठीक है। तो उसमें जो क्या किया जाता है कि पंद्रह वर्ष उसका लाइफ जो है बढ़ जाता है, ठीक है। तो यह जोड़ करके चालीस वर्ष आ जाता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ डीपली, इतना मतलब कि छीट छीट करके समझा आपको अदर चैनल पर नहीं मिलेगा, ठीक है ना। अदर चैनल पर इस टाइप से आपको नहीं मिलेगा। कैसे होता है चालीस वर्ष, तो यह हो जाता है चालीस वर्ष। इसी को हम लोग लाइट एटिलाइजेशन श्रेणी मतलब कहा जाता है, तो यह चालीस वर्ष हो जाता है, ठीक है। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि इसको रिहेबिलिटेशन जब होता है गाड़ी को फिर से मतलब कि चार पच्चीस वर्ष खत्म होने के बाद में, इससे क्वेश्चन तो आता है कि रिहेबिलिटेशन कितने दिन पर करते हैं, तो रिहेबिलिटेशन जो है यह पंद्रह वर्ष पर होता है। आगे मैं बताऊंगा आपको, क्वेश्चन शायद मिलेगा, पंद्रह वर्ष पर होता है। तो फिर से जब रिहेबिलिटेशन होता है तो उसमें कहता है कि कितना पैसे खर्च होते हैं, कितने कॉस्ट होते हैं या ए, क्या होता है, बाकी इतना जानिए कितने कॉस्टली मतलब ए, पैसे कितने खर्च होते हैं, इतना अगर दिमाग में रखिएगा तो आप मार दीजिएगा। वो क्वेश्चन तो मेरे सामने नहीं है, लेकिन लिख लीजिए तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इस टाइप से क्वेश्चन अगर मिले तो आपका क्वेश्चन नहीं छूटे, यही मेरा लक्ष्य होता है, ठीक है। तो उसमें जो है कोच में जितना लागत होता है, न्यू क्वेश्चन में जितने क्वेश्चन कोच का सृजन में प्रथम बार न्यू में जितने लागत होता है उस लागत का 25% फिर से उसमें खर्च होते हैं, तब जाकर के उसका रिहेबिलिटेशन होता है। मैं दूसरा क्वेश्चन बता रहा हूं, इस, इसी क्वेश्चन से रिलेटेड है, अलग क्वेश्चन लिखेंगे कि कोच का रिहेबिलिटेशन कितना दिन पर होता है, तो 15 वर्ष पर होता है, और रिहेबिलिटेशन के मतलब कितने पैसे या कितने कॉस्ट होते हैं, तो आप लिखिएगा 25%, ठीक है। और ये 40 वर्ष कैसे होता है ये भी आप समझ लिए। हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे में क्या कर रहा है कि एक कैलेंडर वर्ष में कितने दिनों का एलएपी एक अस्थायी रेल सेव-, सेवक को पाने के लिए पात्र होगा, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन जो है भली भांति आप लोगों से जाने पहचाना हुआ है, आप लोगों को छुट्टी मिलता है, कैसे मिलता है आप अच्छा तरह से जानते हैं कि 15-15 दिन का दो टर्म में आपको मिलता है, जुलाई, जनवरी एंड जुलाई में, ठीक है। तो चलिए इसमें विशेष बोलने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि आप इसे अच्छी तरह से जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कर रहा है 59 नंबर की दक्षिण पश्चिम रेलवे में आपको बॉक्सेन प्रकार के स्टॉक में सीसी रेक की जांच के लिए स्वीकार्य किलोमीटर क्या है। देखिए इस क्वेश्चन को देखिए लोकल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को चाहते तो मैं टाइपिंग के समय हटा भी देते, ठीक है, हटा देते इसको, लेकिन इस क्वेश्चन को मुझे रखने का मकसद क्या है कि आप अपने अपने जोन में, जैसे लिखा है कि दक्षिण पश्चिम रेलवे, तो उसी प्रकार अपने पूर्व रेलवे, पश्चिम रेलवे, जो भी या जिस रेलवे में आप हैं वहां के बारे में बॉक्सन वैगन का स्टॉक सीसी रेक की जांच के लिए स्वीकार्य किलोमीटर क्या है, आप अपना जानकारी करके अपना लिख लेंगे, ठीक है। और ये भी साथ साथ कहूंगा कि जो व्यक्ति या जो कर्मचारी भाई मेरे दोस्त जहां भी काम करते हैं वहां का लोकल जो भी क्वेश्चन है, कौन सा वहां पर मशीन लगा हुआ है, कौन कौन सा किस प्रकार वहां का वेल्डिंग होता है, ठीक है, जिससे कि यह क्वेश्चन आपके सामने आया, लोकल क्वेश्चन आप वहां का जरूर जानकारी ले लेंगे और उसके लिए एक अलग नोट्स तैयार कर लेंगे लोकल क्वेश्चन का, ठीक है, क्योंकि वो सब क्वेश्चन नोट्स में या हमारे PDF में शायद नहीं मिलेगा क्योंकि वो लोकल क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो यह इसी बात को समझाने के लिए मैं इस क्वेश्चन को आप लोगों के सामने रखा हूं, ठीक है। मेरे बात को हमको लग रहा है कि आप समझ गए होंगे, ठीक है। लोकल क्वेश्चन आपको अगर नहीं मिलता है, देखिए कि आपको ऑफिस के आसपास जितने भी बोर्ड शोर्ड लगाए होंगे, बोर्ड पर लिखा होगा कि हाँ मेरे कारखाने का या मेरा जहाँ भी ऑफिस है कितना, कब इसका सृजन हुआ, उस समय कितना उत्पादन होता था, अब कितना उत्पादन हो रहा है। जैसे लोकल क्वेश्चन की बात आप बात बता रहे हैं, जैसे कि महीना में कितना हमारा कोच जो है उत्पादन हो रहा है, टारगेट कितना है, ठीक है, ये एक साल का टारगेट कितना है, 23-24 का टारगेट कितना है, इस टाइप से जितने भी लोकल क्वेश्चन है उसको अपने हिसाब से वहां पर अपने नोट्स तैयार कर लेंगे अलग, ठीक है। मेरे बातों पर ध्यान देंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ, साठ में क्या कह रहा है कि एंगल कॉक को कट किसके साथ लगाया जाता है, ठीक है। कट ऑफ एंगल कॉक जो है आपको बीपी एंड एफपी दोनों के साथ में लगाया जाता है। कल भी मैंने बताया था फर्स्ट पार्ट में, बहुत डिटेल रूप से हमने बताया था कि जैसे यह एक गाड़ी है, आप देखते हैं उसमें फर्स्ट पार्ट में जो क्वेश्चन आया था उसमें लिखा था कि कट ऑफ एंगल की संख्या कितना होता है, तो हमने बताया था कि चार होता है, ठीक है। तो यहां पर जो है कट ऑफ एंगल कॉक लगा होता है, ठीक है ना, दो इधर और दो इधर ट्विन पाइप में, जिसमें एक बीपी होता है और एक एफपी का पाइप होता है, ठीक है, एफपी का पाइप एक बीपी का पाइप होता है, ठीक है। तो यहां पर जो है कट ऑफ एंगल कॉक लगाया रहता है, तो दोनों में बीपी एंड एफपी दोनों में कट ऑफ एंगल कॉक लगाए गए हैं, ठीक है। कट ऑफ एंगल कॉक किसके साथ लगाए गए हैं, तो बीपी और एफपी दोनों के साथ में लगाए गए हैं। और इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन आ जाता है कि कि खुली स्थिति में, खुली स्थिति में कट ऑफ एंगल कॉक का brake, cut off angle cock का हैंडल किस पोजीशन में होगा, ठीक है। तो कट ऑफ एंगल कॉक का पोजीशन जब खुली स्थिति में, खुली का मतलब ये हो गया बाहर खुली कि नहीं, मतलब मतलब यह हो गया कि आपके पाइप के अंदर हवा जो है आवागमन हो रहा है, यानी खुली हुई है, हवा आवागमन हो रहा है, उस स्थिति में, खुली स्थिति में आपका pipe cut off angle cock का हैंडल किस पोजीशन में होगा, तो समानांतर पोजीशन में, अर्थात पाइप के समानांतर पोजीशन में होगा। और जब बंद स्थिति में होगा तो परपेंडिकुलर अर्थात लंबवत स्थिति में होगा। जब बंद स्थिति में होगा तो लंबवत स्थिति में हो जाएगा, अर्थात इस हैंडल को उधर घुमाएंगे खड़ा हो जाएगा एकदम, ठीक है। तो लंबवत स्थिति अर्थात परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक। और खुली स्थिति में पाइप के समानांतर होगा, ठीक है। तो cut off angle BP and FP दोनों में लगा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इकसठ में क्या करके यात्री बीजी कोचिंग स्टॉक का मानक व्हील गेज क्या है। देखिए यात्री यानी मतलब कि पैसेंजर कोच की यह बात किया हुआ है, पैसेंजर कोच का, ठीक है। तो यहां पर मानक की बात किया है, स्टैंडर्ड, तो स्टैंडर्ड तो होता है सोलह सौ एम एम, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन आ जाता है कि अधिकतम और न्यूनतम, ठीक है। तो ICF की अगर बात करें तो ICF के लिए क्या होता है, सोलह सोलह सौ प्लस टू माइनस वन, ठीक है। और LHB के लिए होता है, LHB के लिए सोलह सौ प्लस माइनस वन, ठीक है। कहने का हमको तात्पर्य यह है कि अगर ICF के लिए अगर पूछता है कि अधिकतम व्हील गेज कितना होता है तो प्लस टू, मतलब कि सोलह सौ दो एम एम हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सोलह सौ दो एम एम हो जाएगा जब अधिकतम पूछेगा, किसके लिए, ICF के लिए, ठीक है। अगर न्यूनतम पूछता है तो माइनस वन आप घटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ निन्यानवे, ठीक है। लेकिन LHB कोच में मानक तो सोलह सौ होता ही है, सबके लिए मानक जो है, चाहे वो वैगन हो या कोचिंग हो, सबके लिए मानक सोलह सौ एम एम ही होता है। लेकिन इसमें अगर LHB में अगर न्यूनतम अगर पूछता है, मिनिमम, मिनिमम अगर पूछता है न्यूनतम, तो minus plus one minus one, अर्थात न्यूनतम अगर मिनिमम भी पूछता है तो पंद्रह सौ निन्यानवे होगा, और अधिकतम अधिकतम मैक्सिमम भी अगर पूछता है तो आपको प्लस वन यानी सोलह सौ एक हो जाएगा। समझ रहे हैं ना हम जो बात कहना चाह रहे हैं, ठीक है। तो स्टैंडर्ड गेज यहाँ पर पूछा है, मानक व्हील गेज, ठीक है। तो सोलह सौ एम एम सबके लिए होता है, चाहे वो ICF हो, LHB हो या wagon हो, सबके लिए सोलह सौ ही होता है, ठीक है। लेकिन आ, क्या बोलते हैं, प्लस माइनस वाला जो जहां पर कंडीशन हमने बताया, तो ICF में प्लस टू माइनस वन, देखिए ICF में और wagon में भी यही कंडीशन लागू होता है, ठीक है, प्लस टू माइनस वन वाला, लेकिन LHB में प्लस माइनस वन होता है, अर्थात प्लस वन यानी सोलह सौ एक अधिकतम, माइनस वन पंद्रह सौ निन्यानवे मतलब कि न्यूनतम, ठीक है। हमको जहां तक विश्वास है कि आप समझ गए होइएगा। यहां तक अगर वीडियो में बने हैं तो एक बार लाइक शेयर, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो, वीडियो अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो लाइक मत कीजिए, शेयर नहीं कीजिए, ठीक है। अगर अच्छा लग रहा है तो जरूर कीजिए, क्योंकि आप लोग इतना ही तो काम करना है, लाइक शेयर करना, हमको इतना मेहनत से बनाते हैं, इतना भी आप लोग नहीं करेंगे तो क्या होगा, ठीक। चलिए, कह रहा है कि स्क्रैप निपटारा किसके द्वारा, जब स्क्रैप जो होता है वो किसके द्वारा मतलब निपटाया जाता है, कैसे हटाया जाता है, तो इसमें जो है सबके द्वारा, टेंडर के द्वारा, गवर्नमेंट भी उसको बेच देता है, मतलब कि ऑल इसमें का आंसर जो है ऑल हो जाएगा। देखिए एक्यूट लिखा है, सेल बाय टेंडर भी लिखा है, sale to other government department and undertaking. कहने का मतलब ये हो गया कि इसमें किसी सबके द्वारा यहाँ से मतलब कि हटा दिया जाता है उसको, इसमें ऑल आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ में कह रहा है कि ओवर पानी टंकी की सफाई जो है कितना दिन पर किया जाता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं जो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूंगा, ठीक है। आप कॉपी कलम को रेडी करेंगे। हमेशा मैं बोलता हूं कि कॉपी कलम को हमारे जब भी वीडियो को देखें तो कॉपी कलम जो है आप ले करके ही देखें, इसलिए कि इतने जो है डिटेल में शायद हमको लगता है कि अदर चैनल पर आपको नहीं मिलता है। तो देखिए मैं इसलिए मैं कह रहा हूं कि ओवरहेड पानी की टंकी की सफाई जो है वन मंथ पर होता है, एवरी मंथ मतलब एक मंथ पर होता है। तो एक मंथ वाला बहुत सारे क्वेश्चन है जिसमें आप लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, ठीक है। तो जितने भी हमारे समझ से, क्योंकि जिस रास्ते से आप गुजर रहे हैं उस रास्ते से मैं गुजर चुका हूं, ठीक है, मैं जानता हूं कि आपको कहां कहां प्रॉब्लम होता है, ठीक है, इसलिए आप लोग लिख लीजिए, ठीक है। तो वन मंथ पर कौन कौन सा होता है तो आप लोग लिखिए। देखिए एक नंबर में तो आपने इसको लिख लिया, ठीक है, इस क्वेश्चन को, और फिर अब नोट देंगे, नोट दे करके अपने कलम का रंग चेंज करेंगे। अगर इसको ब्लू से लिख रहे हैं तो ब्लैक या रेड ले लेंगे और नोट दे करके एक नंबर में लिखेंगे कि कोच की गहन सफाई कितना दिन पर होता है, ठीक है। यहाँ पर तो आपने क्वेश्चन में लिखा कि पानी की टंकी की सफाई, लेकिन एक और क्वेश्चन आता है कि कोच की गहन सफाई कितना दिन पर होता है, तो ये भी जो है आपको एक महीना पर ही होता है। देखिए कोच की सफाई तो पर डे होता है, ठीक है।
जब भी एवरी ट्रिप होता है, जब भी आएगा तो थोड़ा बहुत सफाई जो होगा ही होगा, ठीक है। लेकिन गहन सफाई का मतलब होता है कि शेड में जाएगा, पूरा धोआएगा एकदम फिनिशिंग रूप से ऊपर नीचा, ठीक है। तो अगर गहन सफाई अगर पूछता है तो एक महीना पर, ठीक है। और कोच की पानी की टंकी की सफाई आपने देख लिया। दूसरा में लिखिए कि जो मेटालिक जो कम्बोर्ड जो होता है, कम्बोर्ड सूट पेंटिंग जो है कितने अंतराल पर होता है। कम्बोर्ड का जो पेंटिंग जो होता है, कम्बोर्ड कम्बोर्ड सूट पेंटिंग, ठीक है, तो उसका कितना दिन पर होता है, दो नंबर में लिखिए, तो इसका भी वन मंथ पर ही होता है, ठीक है, वन मंथ पर ही होता है, ठीक। तीस, तीन नंबर में, तीन नंबर में लिखेंगे, तीन नंबर में कि किस अंतराल पर कम्बोर्ड के एंटी कोरोजन पेंट को चेक किया जाता है। हमने ऊपर लिखा, लिखाया कि कितने दिन पर पेंट किया जाता है, तो एक माह पर। अगर इसी क्वेश्चन में लिख दे फिर से कि किस अंतराल पर कम्बोर्ड एंटी कोरोजन, कोरोजन माने जंक पेंट को चेक किया जाता है, तो ये भी जो है एक महीना पर होता है, ठीक है। और एक, एक महीना वाला एक और क्वेश्चन आपको सामने आ जाता है कि मेल एक्सप्रेस ट्रेन में डैशपॉट, डैशपॉट ऑयल चेक करने का अवधि क्या है, ठीक है। डैशपॉट समझ रहे हैं ना, जो एक्सल को गाइड करता है, जो एक्सल के दोनों साइड में जो लगे होते हैं, जिसमें तेल जो भरा रहता है डैशपॉट में। क्वेश्चन आता है कि डैशपॉट में तेल जो है कितना भरा रहता है, तो 1.6 लीटर, और ऊंचाई पूछता है तो 40 एम एम होता है, ठीक है। तो वो जो है डैशपॉट का ऑयल जो है कितना दिन पर उसको चेक किया जाता है, तो ये भी एक महीना पर ही चेक किया जाता है, ठीक है। और साइड बैरियर, साइड बैरियर जो होता है, जो साइड आगे क्वेश्चन मिलेगा साइड बैरियर के बारे में मैं बताऊंगा डिटेल रूप से, इतना जानिए, अभी लिख लीजिए तत्काल कि साइड बैरियर ऑयल लेवल कितना दिन पर चेक किया जाता है, तो ऑयल लेवल जो है साइड बैरियर का ये भी जो है एक महीना पर। यह क्वेश्चन नंबर कितना हो गया, पांच नंबर, ठीक है। पांच नंबर में आप लिखिए कि side barrier oil level check करने की अवधि कितना दिन पर होता है, तो ये भी जो है एक महीना पर ही होता है, ठीक है। आगे बढ़िए, छह नंबर में आप लिखिए कि राजधानी शताब्दी ट्रेनों में डैशपॉट ऑयल कितना दिन पर। देख, देखिए डैशपॉट ऑयल इसलिए मैं राजधानी का और शताब्दी का मैं लिखा रहा हूं क्योंकि हम अभी बोला कि साइड बैरियर जो है या डैशपॉट जो है इसका जो मेल एक्सप्रेस का डैशपॉट के ऑयल लेवल एक महीना पर चेक किया जाता है, लेकिन आप कहिए कि नहीं सर प्रति ट्रिप चेक किया जाता है, तो प्रति ट्रिप जो है यानी प्रति खेप जिसको हम कहेंगे, एक गाड़ी एक राउंड, एक गाड़ी एक राउंड मार करके आया फिर अपना गंतव्य स्थान तक, तो उसको एक ट्रिप कहते हैं, ठीक है। तो राजधानी शताब्दी ट्रेन जो होता है उस, उसका जो है जो हाई स्पीड वाले जो ट्रेन होते हैं उसका जो है डैशपॉट ऑयल जो है प्रति ट्रिप में चेक किया जाता है, ठीक है। छह नंबर में आप लिखिए कि राजधानी शताब्दी ट्रेन में डैशपॉट ऑयल लेवल कितना दिन पर चेक किया जाता है, यानी कब चेक किया जाता है, तो प्रति ट्रिप, एवरी ट्रिप, ठीक है, एवरी ट्रिप। लेकिन मेल एक्सप्रेस का अगर क्वेश्चन कर दे इसी क्वेश्चन में तो एक माह पर होता है, ठीक।
कंफ्यूज आपको दूर करने का मैं प्रयास कर रहा हूं, ठीक है। सात नंबर में लिखिए कोचिंग स्टॉक का रिहैबिलिटेशन, रिहैबिलिटेशन जो है कितना दिन पर होता है, तो आपको 12 से 15 वर्ष पर होता है। कितना दिन पर होता है? 12 से 15 वर्ष पर होता है। क्या होता है? रिहैबिलिटेशन, ठीक है। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं भाई, ठीक है। और आठ नंबर में आप लिखेंगे कि कोच की इंटेंसिव सफाई, इंटेंसिव देखिए अगर कोच का गहन सफाई हमने ऊपर में बताया कि गहन सफाई अगर आ जाता है तो एक माह पर होता है, ठीक है। लेकिन गहन के जगह पर आपको लिख दे कि इंटेंसिव, कोच की इंटेंसिव सफाई कितना दिन पर होता है, तो यह छह महीना पर होता है। इंटेंसिव जब क्वेश्चन में आ जाए तो इसको छह माह लिखेंगे, ठीक है। ध्यान रहे भाई, मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पांच छह क्वेश्चन जो हमने बताया आपको पूरा डिटेल में जो है इसको आप लिख लेंगे। चलिए नहीं लिखे होंगे तो वीडियो को बैक करके लिखे, क्योंकि वीडियो जो है लंबा होते जा रहा है, ठीक है। अगर वीडियो बहुत सारे कमेंट आते हैं कि वीडियो जो है बहुत लंबा सर बनाते हैं, बहुत ज़्यादा बोलते हैं आप, ठीक है, तो हम कहना चाह रहे हैं कि जब डिटेल में बताएंगे, आपका कंफ्यूजन जब दूर हम करेंगे तो वीडियो तो लंबा होगा ही होगा। आप तो बहुत सारे चैनल देखते हैं जिसमें तो केवल क्वेश्चन पढ़े, आंसर मारे, आगे बढ़े। अरे भाई, तो पढ़ाने का फायदा, वीडियो देखने का फायदा, वीडियो देखने का जब टीचर से पढ़ रहे हैं तो कहने का मतलब कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं जानिए तो वीडियो देखने से या पढ़ने से या किसी भी टीचर के संपर्क में रहने से क्या फायदा होगा जब कुछ जानिएगा ही नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप लोग खुद समझदार हैं। कह रहा है कि ए आर टी का पूर्ण रूप, ए आर टी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो एक्सीडेंट रिलीफ ट्रेन होता है, ठीक है। एक्सीडेंट रिलीफ ट्रेन कितने नंबर में लिखा है, रिलीफ ट्रेन यानी बी नंबर में लिखा है, ठीक है। तो ये आपका हो गया चौसठ नंबर क्वेश्चन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थक जाते हैं बोलते बोलते। चलिए पैंसठ नंबर में क्या लिखा है कि विशेष अधिकार पास के लिए अधिकतम वैध, ठीक है, विशेष अधिकार, तो देखिए विशेष अधिकार हो या जो भी हो, पास की वैधता जो है पांच मंथ हो रहा है, ठीक है, पांच मंथ होता है, ठीक है, इसमें कोई नई बात नहीं है, आप जानते हैं। यहां पर क्या लिखा है, वेस्टेबुल, वेस्टेबुल का मतलब डब्लू, वेस्टेबुल का कोड सेल्फ जनरेशन, जी मतलब सेल्फ जनरेशन, वातानुकूलित मतलब एसी, और टू टीयर का मतलब होता है सी डब्ल्यू, ठीक है। तो आपका आंसर ये हो जाता है vestibule self generation AC C W, मतलब इसका कोच का कोड पूछ रहा है, तो इसका आपका यही आंसर हो गया। एसी का मतलब एसी या सीएन का मतलब होता है थ्री टायर, ठीक है, तो एसी थ्री टायर हो गया, ठीक है। अगर यहीं पर देखिए यहाँ पर दिया है, यह इसका हो जाएगा वेस्टेबुल सेल्फ जनरेशन, और एस का मतलब हो गया स्लीपर, और सी एन का मतलब थ्री टायर, ठीक है। तो vestibule self generation sleeper three tier यह हो गया। S L, S L R D मतलब लगेज कॉम ब्रेक वैन, ठीक है, ये लगेज वाला दिया है। तो आपको मैंने चारों ऑप्शन का अपने डिटेल में बता दिया। <clears throat> जो भाई PDF लिए हैं मैं याद दिला देता हूं, LHB dimension वाला PDF आप पढ़ेंगे, उसमें जितने भी ट्रांसपोर्टेशन कोड है, ठीक है, या C&W वाला जो हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में जो दिया है उसमें भी देखेंगे पूरा ट्रांसपोर्टेशन कोड आपको मिल जाएगा। C&W का जो मैंने दिया है उस PDF में। चलिए आगे बढ़ते हैं। सड़सठ में कोच में कोड ट्रांसमिशन किसके माध्यम से होता है? लोड ट्रांसमिशन। देखिए मैं गलत है, जल्दी जल्दी में नहीं पढ़िए भाई, क्योंकि मैं भी भड़बटा जाता हूँ। लोड को मैंने कोच पढ़ दिया था, ठीक है। तो हम तो जल्दी जल्दी पढ़ रहे हैं कि वीडियो लंबा ना हो, क्योंकि डिटेल में बताने में वीडियो लंबे हो जाते हैं, लेकिन आप लोग एग्जाम में जल्दी नहीं पढ़ेंगे, आराम आराम से, क्योंकि जो ज़्यादा तेज दौड़ता है उसको एक्सीडेंट होने की संभावना अधिक होता है, ठीक है ना। चलिए, तो कोच में लोड ट्रांसमिट किसके द्वारा होता है? तो आप जानते हैं कि इसके साइड बैरियर के द्वारा होता है, बियरर, साइड बियरर। तो साइड बैरियर जो है, आप साइड बैरियर के बारे में आपका डिटेल रूप से आप जाने तो यहाँ पर नोट का नोट दे देंगे और नोट दे करके एरो का चिन्ह बनाएंगे और आप लिखेंगे। पहले साइड बैरियर समझिए होता है क्या, ठीक है। तो ये मान लेते हैं कि आपका यह ट्रॉली हो गया, इसी पर जो है एक बोलिस्टर होता है, ठीक है ना। तो बोलिस्टर पर यहाँ साइड बैरियर होता है, ठीक है, और इसमें जो है तेल भरा रहता है। क्या रहता है? तेल भरा रहता है, ठीक है। तो चलिए, तो कह रहा है कि साइड बैरियर, तो इसी पर जो है लोड ट्रांसमिट जो है वर्टिकल। देखिए इसमें एक और क्वेश्चन आता है कि कोच का, ठीक है, बफिंग, ब्रेकिंग एंड बफिंग जो ट्रांसमिट जो है किसके द्वारा ट्रॉली पर जाता है? Braking and buffing, braking and buffing यानी ब्रेक और बफर के द्वारा जो लोड ट्रांसमिट जो होता है वो किसके माध्यम से होता है? ये दूसरा क्वेश्चन मैं बता रहा हूं, साइड बैरियर वाला नहीं, कोच का buffing and braking force transmit किसके माध्यम से होता है? तो सेंटर पिवोट के द्वारा होता है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन जो आपके सामने है कि कोच का लोड ट्रांसमीटर, लोड ट्रांसमिट जो है कोच का वजन जो ऊपर से वर्टिकल, ऊपर से जो वजन आता है उसका लोड ट्रांसमिट जो लोड जो है किसके माध्यम से ट्रॉली पर जाता है या फिर चक्का पर जाता है? तो साइड बैरियर के माध्यम से, ठीक है। लेकिन बफिंग एंड क्या बोलते हैं ब्रेकिंग जो फोर्स होता है हॉरिजॉन्टल या सेंटर पिवोट के द्वारा लोड ट्रांसमिट होता है, ठीक है। और साइड बैरियर के बारे में अगर हम बता दें तो साइड बैरियर में क्वेश्चन आता है कि इसमें कौन सा तेल भरा जाता है, तो इसमें जो है सर्वोलेन अड़सठ, कौन सर्वो, सर्वोलेन अड़सठ जो है इसमें तेल भरा जाता है, ठीक है। और इसमें तेल जो है कहीं दो लीटर कहीं ढाई लीटर भी मिलता है, नहीं, लेकिन हम दो लीटर ही मारेंगे, ठीक है। दो लीटर इसमें तेल भरा जाता है, ठीक है। और ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि दोनों साइड बैरियर के बीच की दूरी कितना होता है, ठीक है। तो साइड बैरियर के बीच की दूरी जो है सोलह सौ एम एम होता है। कितना होता है? सोलह सौ एम एम होता है। तो यहाँ भी देखिए साइड बैरियर के बारे में जो भी क्वेश्चन था मैंने आपको क्लियर कर दिया, ठीक है। इसमें हमारे समस्या आपके दिमाग में अब कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। तो आप हंड्रेड परसेंट लिखेंगे। हम आगे बढ़ते हैं। आपको मुझसे जुड़ने के लिए या PDF प्राप्त करने के लिए या TEST SERIES में भाग लेने के लिए आपको मैं अपना WhatsApp नंबर दूंगा वीडियो के लास्ट में, आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। चलिए अड़सठ में क्या कर रहा है कि ब्रेक लगाने के दौरान फ्लो फॉर्म, ठीक है। देखिए ब्रेक लगता है तो किसके माध्यम से बीसी में हवा जाता है। देखिए इसका आंसर जो है टाइपिंग में छूट गया था, ठीक है, बहुत सारे कमेंट आने लगे थे तो टाइपिंग में एक आध मिस हो जाता है, तो आप भी अपने समझ से आप मार सकते हैं, लेकिन फिर बाद में तो मैं आंसर दे ही देता हूं, ठीक है। तो air to BC, auxiliary reservoir से बीसी में हवा जाता है, ठीक है, तो जाकर के ब्रेक लगता है, ठीक है। इसका आंसर जो है आपको ए होगा, ठीक है, अड़सठ का ए होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं उनहत्तर नंबर में, वो कोई बड़ी बात नहीं थी। कह रहा है कि नौ सभी नौ निर्मित कोचों की आयु एच कितने दिन पर होता है। देखिए नौ निर्मित यानी नौ का मतलब नाइन नहीं, नया नया कोच जो बनता है उसका जो है कह रहा है कि आयु एच कितना दिन पर होता है, ठीक है। आयु एच कितना दिन पर होता है, पीयूएच कितना दिन पर होता है, ठीक है। तो इसका पहले आप जान लीजिए कि आयु एच जो है वन ईयर पर अर्थात बारह महीना पर होता है। कितना दिन पर होता है? बारह महीना पर होता है, ठीक है। आयु एच और पी, देखिए यहां पर वो छूट गया, पीओएच जो है यह चौबीस महीना पर होता है। कितना दिन पर? चौबीस महीना पर होता है। कौन? नौ निर्मित जो नया बनता है, ठीक है, जो न्यू जो कोच होता है उसका आयु एच बारह महीना पर और पीओएच जो है चौबीस महीना पर होता है, ठीक है। ये तो आप क्लियर कर लिए, इसको क्वेश्चन को लिख लिए। और फिर हम, हम कहेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन है उसको आप नोट कर लेंगे, नोट देंगे, कलम का स्याही अपना चेंज करेंगे और लिखेंगे, ठीक है। नया कोच हो, लिखिए यहां पर न्यू कोच और और यहां पर और दे दीजिए, और O C V O C V other coaching vehicles, other coaching vehicles, ठीक है, न्यू कोच हो या अदर कोचिंग व्हीकल्स हो, मतलब कि जो अदर प्रकार के जो अदर कोच कौन कौन आएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये जो है अदर कोच हो यानी न्यू हो या अदर कोच हो, इसका आई ओ एच जो है बारह महीना पर होता है और पी ओ एच जो है यह चौबीस महीना पर होता है, ठीक है, न्यू कोच हो या ओसीवी हो, ठीक है। अब ये तो आपने लिख लिया, अब आप लिखिए कि इसको मिटा देते हैं। अब अब आप लिखिए कि ओसीवी अदर कोचिंग व्हीकल्स के अंतर्गत जो है कौन कौन से कोच आते हैं जिसका आईयूएच बारह महीना पर और पीओएच जो है चौबीस महीना पर होते हैं। तो आप लिखिए मेरे भाई मेरे दोस्त, ठीक है, लिखिए parcel van, brake van, saloon van, saloon car भी कहा जाता है, सैलून कार, ठीक है, इंस्पेक्शन कार, जो इंस्पेक्शन जो होता है inspection car, power car, pantry car, chair car, अभी हमने जो नाम बताया ये सब जो है ओसीवी के अंतर्गत आते हैं और इन सभी का आईयूएच जो है बारह महीना पर होता है और पीओएच जो है पीरियोडिक ओवरहॉलिंग अर्थात पीओएच जो है चौबीस महीना पर होता है, ठीक है। फिर से आप सुन लीजिए कि नया कोच या ओसीवी जो है पी आईयूएच बारह चौबीस महीना पर पीओएच, ठीक। और ओसीवी के अंतर्गत कौन कौन सा आता है, तो parcel van, brake van, saloon car, inspection car, power car, pantry car, chair car, ठीक है। तो इन सभी का जो है, इन सभी का यह ओसीवी के अंतर्गत आते हैं, जो मैं बार बार बता रहा हूं बारह चौबीस, ठीक, अदर, ठीक है। ये आप खत्म कर दीजिए और इससे फिर आगे एक ठो और लिख लीजिए दो नंबर में कि राजधानी शताब्दी गरीब रथ मेल एक्सप्रेस, इन सभी कोचों का आईयूएच जो है, आईयूएच जो है, आईयूएच यहाँ पर मैं लिख देता हूं, आईयूएच, आईयूएच जो है नौ महीना पर होता है और पीओएच जो है अठारह महीना पर होता है, ठीक है। कौन कौन सा, राजधानी शताब्दी गरीब रथ मेल एक्सप्रेस, इन सभी कोचों का आईयूएच नौ महीना और पीओएच जो है अठारह महीना पर होता है। और अभी हमने बताया कि आईयूएच पीओएच कहाँ होता है, तो आईयूएच कहाँ होता है, तो डिपो में होता है और पीओएच जो है वर्कशॉप में होता है। क्वेश्चन आता है, आपका क्वेश्चन आता है कि आईयूएच कहाँ होता है, तो आईयूएच डिपो में होता है और पीओएच जो है वर्कशॉप में होता है। लेकिन आप कहिए कि नहीं सर, आईयूएच जो है हमने वर्कशॉप में भी देखा है, तो हम भी कहेंगे कि हाँ भाई आप वर्कशॉप में भी होता है, लेकिन किसका होता है, तो राजधानी शताब्दी गरीब रथ का आईयूएच वर्कशॉप में होता है। क्वेश्चन आता है कि राजधानी शताब्दी गरीब रथ का आईयूएच जो है वहां होता है, तो वर्कशॉप में होता है, ठीक है। लेकिन जनरल जितने भी है मेल एक्सप्रेस या पैसेंजर, ये सब का जो आईयूएच जो है डिपो में होता है, ठीक है।
जहां तक विश्वास है कि आप समझ गए होइएगा। अगर यहां तक वीडियो में बने हैं और वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक एंड शेयर अपने दोस्तों के पास जरूर कर दें। इतना ही तो हमको आपसे फायदा है, और क्या फायदा है। इतना वीडियो देखते हैं, इतना क्वेश्चन लिखते हैं, लेकिन थोड़ा सा लाइक शेयर कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए कि आपका, आपको वीडियो कैसा लगा, ताकि हमको भी पता चले। चलिए सत्तर नंबर में क्या करा है कि स्पॉट का पूर्ण रूप के S P A R T, ठीक है, इसका फुल फॉर्म जो है क्या होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है self propelled accident relief train, ठीक है, इसका यही इसका फुल फॉर्म हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। माल वैगन का अधिकतम व्हील गेज कितना होता है? देखिए अभी हमने बताया ऊपर कि अधिकतम जो है यानी ICF और गुड्स, ठीक है, गुड्स का मतलब माल वैगन, ठीक है, तो इन दोनों का जो है सोलह सौ, अभी हमने ऊपर बताया था सोलह सौ प्लस माइनस टू होता है, अर्थात प्लस टू माने अधिकतम सोलह सौ दो हो जाएगा और न्यूनतम माइनस नहीं नहीं माइनस वन नहीं होगा, माइनस वन यहाँ पर होगा, ठीक है। तो माइनस वन अर्थात न्यूनतम अगर पूछेगा तो पंद्रह सौ निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है, पंद्रह सौ निन्यानवे अधिकतम हुआ तो पंद्रह सौ दो, ठीक है। लेकिन वहीं LHB में अगर पूछता है तो सोलह सौ सोलह सौ प्लस माइनस वन होता है, ठीक है, सोलह सौ एक अधिकतम हो जाएगा, न्यूनतम पंद्रह सौ निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है। हमने अभी ऊपर बताया, अपने वीडियो को बैक करके देखें, वहां पर पूरा डिटेल में मैं बताया हूं, ठीक है। LHB लोडेड कोच के लिए सीबीसी की सेंटर लाइन की रेल स्तर से न्यूनतम ऊंचाई कितना होता है, ठीक है। तो देखिए न्यूनतम ऊंचाई, देखिए लोडेड कंडीशन में अगर पूछता है, न्यूनतम ऊंचाई अगर पूछता है तो दस सौ तीस होगा। अधिकतम अगर पूछता है इम्पीटी कंडीशन में खाली स्थिति में पूछता है तो नहीं दिया है इसमें ना, नहीं दिया है, ये नहीं होगा, ग्यारह सौ पाँच होता है। कितना होता है? ग्यारह सौ पाँच होता है। इम्पीटी कंडीशन में अगर पूछता है तो ग्यारह सौ पाँच होगा, अर्थात खाली स्थिति में अधिकतम पूछे तो ग्यारह सौ पाँच होगा, लोडेड स्थिति या न्यूनतम में पूछे तो दस सौ तीस होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि माल बैगन का मानक पहिया वेग, मानक अभी हमने बताया, एक क्वेश्चन कई बार रिपीट हो रहा है, पूछने का तरीका अलग अलग है, ठीक है। तो सोलह सौ हो गया सी नंबर में। आगे बढ़ते हैं। सेवा आवेदन के लिए बीपी का दबाव में कमी, देखिए इससे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं मेरे भाई, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इसमें मैं भी चाह रहा हूं कि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। तो आप यहां पर लिख लेंगे, देखिए क्वेश्चन के आंसर देने से पहले आप यहां पर कॉपी कलम को रेडी करेंगे और लिखेंगे मिनिमम माने न्यूनतम, न्यूनतम कितना होता है, तो 0.5 से 0.8 केजी, केजी पर सीएम स्क्वायर, ठीक है, 0.5 से 0.8 केजी पर सीएम स्क्वायर क्या मिनिमम। और सर्विस एप्लीकेशन के समय कितना होता है, तो आपको 8 यहां पर आ जाएगा, 0.8 से 1.0 केजी पर सीएम स्क्वायर, ठीक है। और उसके बाद में आता है कि फुल सर्विस एप्लीकेशन के समय में कितना होता है, तो वन आपका यहाँ आ जाएगा, वन से one point five five K G पर सीएम स्क्वायर, ठीक है। और एक आता है कि इमरजेंसी इमरजेंसी ब्रेक एप्लीकेशन के समय में कितना हो जाएगा, तो ये आपको ये यहाँ आ जाएगा से 1.5 से तीन दशमलव आठ केजी पर सीएम स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर चार कंडीशन होता है बीपी का प्रेशर, ठीक है, जो इसमें से चारों में से कोई भी क्वेश्चन को पूछ देता है, ठीक है। इसलिए मैंने चारों के चारों, देखिए खोजिएगा ना चारों तो बहुत मेहनत आपको लग जाएगा, मिलेगा, ऐसा बात है कि नहीं मिलेगा सो बात नहीं, लेकिन कई जगह मिलेगा आपको, खोजिएगा उतना देर में बहुत सारे क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, ठीक है। इसलिए मैंने आपके सहूलियत के लिए आप यहाँ पर जो क्वेश्चन लिखेंगे कि सेवा आवेदन के मतलब सर्विस एप्लीकेशन के समय बीपी का दबाव कितना होता है, तो देखिए सेवा आवेदन के समय कितना दिया है, आठ से, इसमें कहाँ दिया है डी नंबर में, ठीक है, आठ से वन के जी पर सी एम स्क्वायर, ठीक। तो कहने का मतलब है कि चारों आप लिख लेंगे, इसमें से कोई भी क्वेश्चन अगर आपके सामने आता है तो आप रटंत, देखिए फिर हम कह रहे हैं रटंत विद्या घटंत विद्या होता है, रट लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है ना। एक तो पाँच से आठ, आठ फिर सर्विस में यहाँ आ जाएगा, आठ यहाँ आ जाएगा, वन इधर चल जाएगा, फिर फुल होगा तो वन इधर आ जाएगा, फिर वन पॉइंट फाइव, ये आप देख रहे हैं आपके स्क्रीन पर है। लेकिन आप कहिएगा कि इमरजेंसी के समय सर तीन के जी होता है, आपने तो बताया कि तीन दशमलव आठ होता है, ठीक है। तो यह जो है तीन दशमलव आठ जो है ICF के लिए, ICF के लिए जो है तीन दशमलव आठ होगा, लेकिन वहीं अगर LHB के लिए अगर बात करें तो केवल तीन के जी होगा, तीन के जी पर सी एम स्क्वायर, बाकी कंडीशन सेम रहेगा, ठीक है। लेकिन इमरजेंसी के समय जो है अधिकतम प्रेशर बीपी का LHB में तीन के जी होता है और ICF में तीन दशमलव आठ के जी पर सी एम स्क्वायर होता है, ठीक है। तो आप इसे याद कर लेंगे और कॉपी में भी लिख लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट मैंने क्वेश्चन आपको बताया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कोच फ्लोरिंग फ्लाई की मोटाई, देखिए इसमें भी बहुत सारे कमेंट आया था कि बारह होगा कि सर उन्नीस होगा, ठीक है ना, तो इसमें उन्नीस होगा, ठीक है। आप सी एन डब्ल्यू वाला पीडीएफ पढ़ेंगे या सी एन डब्ल्यू वाला अगर आपके पास बुक होगा तो आप उसमें भी देखेंगे, उतना ही होगा राजीव महाजन का, तो उसमें भी देखिएगा तो उन्नीस ही मिलेगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। एयर ब्रेक सिस्टम में प्रयुक्त नॉन रिटर्न बल्ब का कार्य क्या है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नॉन रिटर्न बल्ब अर्थात क्या बोलते हैं उसको, नॉन रिटर्न बल्ब, एनआरबी उसको बोलते हैं, एनआरबी, इसको थोड़ा सा ऊपर बढ़ा लेते हैं, ठीक है, एनआरबी नॉन रिटर्न बल्ब, ठीक है, एनआरवी, ठीक है, नॉन रिटर्न बल्ब। तो नॉन रिटर्न बल्ब का कार्य क्या होता है, तो यह जो होता है, देखिए यहाँ पर ए, हम यहाँ पर आपको फिगर बनाकर बता दे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। मान लेते हैं कि यह एक एआर हो गया, एआर का मतलब हो गया एक्सिलरी रिजर्वायर, ठीक है, यह हो गया फीड पाइप, इसको हम एफ लिख देते हैं, एफ पी फीड पाइप, ठीक है।
तो फीड पाइप या फीड पाइप हो गया, ठीक है। तो <clears throat> क्या बोलते हैं, एक जुलरी रिजर्वायर, थोड़ा सा यह गलत हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम बीसी लिख देते हैं, ब्रेक सिलेंडर, या डीबी भी लिख सकते हैं, या डीबी आपको समझाने के लिए केवल यहाँ पर हम लिख देते हैं एआर हो गया एक्जुलरी रिजर्वायर, ठीक है। तो इसमें से जो एफपी का जो पाइप जाता है वहीं यहीं पर एक एनआरबी लगा रहता है, एनआरबी नॉन रिटर्न वाल्व, ठीक है। तो क्वेश्चन है कि एनआरबी का कार्य क्या है, तो एनआरबी का कार्य ये होता है कि एयर को मतलब हवा को, हवा को एयर को जो है जाने देता है, एफपी के द्वारा जाने देता है, लेकिन डीबी की तरफ, लेकिन उधर से रिटर्न नहीं होने देता है, ठीक है। यही एनआरबी का काम है, एयर को एफपी की तरफ मतलब डीबी की तरफ एफपी के द्वारा मतलब जाने देता है, लेकिन हवा को जो है रिटर्न नहीं होने देता है यहाँ पर, ठीक है। जब एनआरबी खराब हो जाएगा ना तो हवा जब आवागमन होने लगेगा और होज पाइप से जानते हैं ना बीसी से भी हवा आपको लीकेज करने लगेगा, उसमें भी प्रेशर बढ़ जाएगा, क्योंकि एनआरबी जब खराब होगा तो पूरा फ्री हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। तो एनआरबी का काम है कि एफपी में हवा को एआर में या डीबी में मतलब कि जाने देता है, लेकिन उधर से फिर रिटर्न नहीं होने देता है। आगे बढ़ते हैं, चलिए किसी कोच का गहन सफाई किस अंतराल पर, देखिए ऊपर हमने बताया था कि गहन सफाई कितना दिन पर होता है, तो गहन सफाई जो है एक महीना पर होता है, ठीक है ना। चलिए आगे अड़सठ नंबर तिरसठ नंबर क्वेश्चन में इसके बारे में मैं डिटेल बताया हूं, जाकर उसको देखिए, पूरा डिटेल में मैंने बताया है। आगे बढ़ते हैं, आए क्या लिखा है, आईसीटी, आईसीटी बोगी का पेचदार, देखिए आईसीटी हो गया, देखिए भैया ये जो है एफ है, ICF, ठीक है। टाइपिंग में जो है थोड़ा बहुत कहीं कहीं गड़बड़ हो जाते हैं, आपको खुद इस ऐसे थोड़ा छोटा छोटा है आपको समझ लेना चाहिए, ठीक है। तो ICF में जो है <clears throat> कह रहा है कि हेलिकल स्प्रिंग का कलर कोड क्या होता है, बहुत ज्यादा पूछा पूछा जाता है, तो आप याद रखिएगा वाई बी जी अर्थात yellow blue green, yellow blue green Y B G, ठीक है। आई हेलिकल स्प्रिंग का कलर कोड जो होता है वाई बी जी यानी येलो ब्लू ग्रीन होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है बीपी या एफपी वायु नली को अलग करने के लिए आवश्यक है। देखिए बीपी और एफपी को जब अलग कब कीजिएगा, जब कट ऑफ एंगल को मतलब घुमाइएगा, एडजस्ट कीजिएगा, तभी तो आप अलग कर सकते हैं। क्या जैसे मान लेते हैं कि यह गाड़ी है, यह गाड़ी है, इधर भी एक गाड़ी है, और देखते हैं यहाँ होज पाइप लटका रहता है, दोनों को कनेक्ट किया रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो एक बीपी का होता है पाइप बीपी और एक होता है एफपी का, ठीक है, brake pipe and feed pipe. और यहाँ पर हमने अभी बताया कि कट ऑफ एंगल कॉक लगा रहता है, ठीक है। तो आपका कह रहा है कि बीपी या एफपी वायु नली को जब आप अलग कीजिएगा तो क्या कीजिएगा, तो वहां पर जो है आपको क्लोज एडजस्ट एंगल कॉक, इसको जो है कट ऑफ एंगल कॉक को एडजस्ट कीजिएगा, अर्थात इसको बंद कीजिएगा, ठीक है। जब खुली स्थिति में रहेगा तो पाइप के समानांतर रहेगा, और जब बंद स्थिति में होगा तो परपेंडिकुलर अर्थात लंबवत हो जाएगा, ठीक है। तो इसको एडजस्ट कीजिएगा, तब जाकर के यहाँ से आपको कनेक्ट को जो, जो है हटाइएगा या छुड़ाइएगा, ठीक है। तो आपका आंसर बी हो जाएगा। पहले उसको क्लोज करना होगा, एडजस्ट करना होगा, फिर उसके बाद में आप छुड़ाइएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अस्सी कह रहा है डीसी अर्थात डक्ट कलेक्टर का कार्य क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डीसी क्वेश्चन का। देखिए क्वेश्चन में जो है डीसी एंड डीबी ये दोनों में भैया मेरे कंफ्यूज कर जाते हैं, लेकिन आपके सामने डीसी है अर्थात डक्ट कलेक्टर है, इसका काम क्या है तो क्लीन एयर अर्थात हवा को जो है छान करके तो डीबी को देता है। मैंने फर्स्ट पार्ट में भी इसको डिटेल में मैंने बताया है, उस वीडियो को भी जाकर के आप देखेंगे, लेकिन यहाँ भी आपको हम बता देते हैं लगभग में। देखिए डीसी जो है, डीसी या ब्रेकिंग सिस्टम का हृदय कहा जाता है। क्या कहा जाता है? <clears throat> हृदय, हृदय कहा जाता है, या कहीं कहीं आपको किडनी भी मिलता है, किडनी या फेफड़ा भी कहीं मिलता है, फेफड़ा, ठीक है। किडनी कहते हैं ज्यादातर के हृदय या किडनी ही मिलता है, या हृदय ज्यादा करके मिलता है, ठीक है। तो ब्रेकिंग सिस्टम का डीसी को हृदय कहा जाता है, इसलिए कि जितने भी हवा जो एफई के द्वारा जो हवा जो भी डीबी को जो जाता है उसमें जो है डीबी में तो एफपी सबसे कनेक्ट रहते हैं, लेकिन डीबी के पहले क्वेश्चन आता है कि डीसी कहाँ लगा रहता है। क्वेश्चन लिखिएगा कि डीसी कहाँ लगा रहता है, तो डीबी के पहले क्वेश्चन आता है कि डीसी कहाँ लगा रहता है, तो डीबी के पहले। और डीसी का कार्य क्या है, तो हवा को क्लीन करना, ठीक है, हवा को साफ करके देना, ठीक है। और तीसरा नंबर क्वेश्चन में लिखिए कि डीबी यानी देखिए घबरा गया, डीबी यानी डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व, डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व जो है यह जो है ब्रेकिंग सिस्टम का माइंड कहा जाता है, अर्थात दिमाग कहा जाता है, ठीक है। ब्रेकिंग सिस्टम का दिमाग किसको कहा जाता है, तो डीबी को कहा जाता है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व को कहा जाता है, ठीक है। तो डीसी कहाँ लगा रहता है, तो डीबी के पहले लगा रहता है, ठीक है। या तीन चार क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर होता है, आपका कंफ्यूजन यहाँ से दूर हो गया, क्योंकि आप हृदय, किडनी, फेफड़ा आदि माइंड में आप कंफ्यूज कर जाइएगा, तो यहाँ पर आप क्लियर कर लीजिए। डीबी को माइंड कहते हैं और डीसी को हृदय या किडनी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यासी में क्या कह रहा है कि डीएआर के तहत अपील समय कितना है। बाकी डी एंड ए आर वाला जो PDF है उसमें जाकर पढ़ेंगे, पूरा डिटेल रूप से आपको मिलेगा। यहाँ पर जितना जरूरी है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो डी एंड ए आर का जो अपील सीमा जो है यहाँ पर अब बाई ऑप्शन के अनुसार 45 दिन है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कंडीशन आ जाता है कि 45 दिन आपको कि नहीं सर 10 दिन होता है, ठीक है। तो हम भी बोलेंगे कि ठीक है 10 दिन होता है, लेकिन 10 और 45 कब होता है, किस कंडीशन में होता है, आप इसके लिए मेरे PDF को जाकर पढ़ेंगे। यहाँ पर मैं तत्काल मैं आपको समझने के लिए मैं बता दूं कि अगर एसएफ, एसएफ अगर फाइव आपको मिला है तो इसके लिए दस दिन के लिए आपको समय दिया जाता है, दस दिन के लिए समय दिया जाता है। और बाकी जितने भी माइनर पेनाल्टी है जो एस एफ ग्यारह या वन है, इस सब के लिए जो है पैंतालीस दिन का समय आपको दिया जाता है। लेकिन मेजर पेनाल्टी जो है, बड़ी शास्ति जो है, इसके लिए आपको एस एफ फाइव के लिए दस दिन का समय दिया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बिरासी में क्या आ रहा है कि कैसनो बोगल, बोंगल के बाहरी स्प्रिंग मानना मात्र मुक्त ऊंचाई। देखिए बोंगल हो गया है ना, यहाँ पर क्या लिखा है, normal free height of other spring of casino bongle, यहाँ बोगी होगा, ठीक है ना। तो इसमें कैसनो बोगी में जो है आपको क्या कह रहा है, बाहरी स्प्रिंग जो आउटर स्प्रिंग जो होता है उसका जो है ऊंचाई के बारे में आपसे बात कर रहा है। तो इसका ए नंबर हो जाएगा अर्थात दो सौ साठ, ठीक है, दो सौ साठ हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहां पर लिखिए, देखिए तिरासी नंबर में क्या लिखा है कि एयर टैंक की क्षमता, एयर टैंक की क्षमता, एयर का मतलब क्या समझे, एयर का मतलब हो गया एक्जुलरी रिजर्वायर, ठीक है, एक्जुलरी रिजर्वायर, ठीक है। तो मैं <clears throat> आपको मैं बता दूं ICF, ICF, ICF में दो सौ लीटर का एयर टैंक होता है, ICF में दो सौ लीटर का एयर टैंक होता है। लेकिन LHB में, LHB में इसमें भी दो सौ लीटर का ही टैंक होता है, लेकिन इसको दो भाग में रहता है, एक होता है एक सौ पच्चीस लीटर का और एक होता है पचहत्तर लीटर का, ठीक है, पचहत्तर लीटर का। तो एक सौ पच्चीस लीटर वाला जो है हम इसको ब्रेकिंग पर्पस के लिए यूज करते हैं। क्वेश्चन आता है मेरे भाई कि एक सौ पच्चीस लीटर का एयर टैंक जो है LHB में किसके लिए यूज किया जाता है, तो ब्रेकिंग पर्पस के लिए इसको यूज किया जाता है, जबकि पचहत्तर लीटर जो है इसको टॉयलेट पर्पस के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन ICF में दो सौ लीटर का एक ही एयर टैंक होता है, ठीक है। तो ये हो गया एयर टैंक एक्जुलरी रिजर्वायर, मतलब कि ICF और LHB के लिए, ठीक है। और एक और क्वेश्चन आता है एयर स्प्रिंग के लिए, एयर स्प्रिंग के लिए एयर टैंक की क्षमता कितना होता है, ठीक है। तो देख मान लेते हैं कि यह दो बोगी हो गया, इसको कोच मान लीजिए, ठीक है। तो दो बोगी हो गया, दोनों के बीचों बीच में आप देखते हैं कि एयर स्प्रिंग लगा रहता है, ठीक है। तो प्रत्येक एयर स्प्रिंग के लिए चालीस लीटर का सहायक जलाशय मतलब कि एक जुलरी रिजर्वायर लगा रहता है, चार टैंक लगे रहते हैं चालीस चालीस लीटर का, ठीक है। चालीस चालीस लीटर का प्रत्येक स्प्रिंग के लिए चार टैंक लगा रहता है, चालीस चालीस लीटर का सहायक जलाशय या इंग्लिश में एक्जुलरी रिजर्वायर भी कह सकते हैं। लेकिन बीच में, बीच में एक ठो डेढ़ सौ लीटर का भी टैंक लगा रहता है, जिसको मेन रिजर्वायर कहा जाता है। जो अब एक क्वेश्चन आता है जो मैं अभी ये बता रहा हूं, यह एयर स्प्रिंग के लिए मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो एयर स्प्रिंग के लिए अगर क्वेश्चन में आपको एयर स्प्रिंग अगर आ जाए, उसके लिए एक्जुलरी रिजर्वायर की क्षमता कितना होता है, तो 40 लीटर मारेंगे। और एयर स्प्रिंग के लिए मेन रिजर्वायर की क्षमता कितना होता है, तो इसके लिए 150 लीटर मारेंगे, ठीक है। हमको जहां तक विश्वास है कि एयर के बारे में अर्थात एक्जुलरी रिजर्वायर के बारे में जितने भी क्वेश्चन था मैं आपके सामने रख दिया है, कोई भी क्वेश्चन आपका कंफ्यूज नहीं करेगा, ठीक है। मेरा यही मकसद भी होता है कि आप अच्छे से अच्छे पढ़ाई करें, कोई भी क्वेश्चन को मिस ना करें और अच्छे से अच्छे मार्क्स लाएं और आपका रिजल्ट हो। और मेरे पास आप भेजे कि सर मेरा रिजल्ट हो गया तो मुझे भी बहुत खुशी मिलेगा और मुझे ऐसा लगेगा कि मेरा भी मेहनत का फल मिल रहा है। आपको तो मिलेगा ही, मुझे भी लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। LHB कोच के साइड वाल सीट की मोटाई कितना होता है, तो यह 2 एम एम होता है, ठीक है। साइड वाल सीट की मोटाई 2 एम एम होता है, ठीक है। अब इसमें भी सा-, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि साइड वाल किसका बना होता है, तो फेरेटिक स्टील का बना होता है। और इंड वाल छत किसका बना होता है, end side wall end wall ferritic steel, floor and roof जो है स्टेनिक स्टील का बना होता है। तो ये इसके लिए मेरा LHB dimension वाला वीडियो जाकर देखेंगे। चलिए वीडियो बहुत लंबा होते जा रहा है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है कि हाई स्पीड ट्रेन कोच की मोटाई बीजी व्हील फ्लेंज, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है आप ज्यादातर कंफ्यूज करते हैं। अब इसका देखिए यहाँ पर हाई स्पीड लिखा है, तो हाई स्पीड के लिए हम 29.4 लिख देंगे, ठीक है, 29.4 एम एम। लेकिन आप कहिए कि नहीं सर 28.5 होता है, ठीक है, तो हम ये भी कहेंगे कि हाँ हाँ 28.5 भी होता है। तो 28.5 जो है मेल एक्सप्रेस के लिए होता है, मेल एक्सप्रेस के लिए 28.5 होता है। लेकिन हाई स्पीड जितने भी कोच है, राजधानी दुरंतो जो है, शताब्दी, इस सब के लिए जो है 29.4 होता है, ठीक है। लेकिन मेल एक्सप्रेस जो भी है इस सब के लिए जो है 28.5 होता है, ठीक, इसको ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखिए सी नंबर में दिया हुआ है आंसर इसका। 86 में कह रहा है कि ICF बोगी के direct mounted roller bearing general का आकार क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है थोड़ा सा टाइपिंग में छूट गया है, यहाँ पर से होगा 120 से 113.5 एम एम, ठीक है। यह आकार पूछा है, ठीक है ना, आकार। तो यहाँ पर है क्या जन, जर्नल। अब कहेगा जनरल है क्या, ठीक है, जनरल है क्या, तो आप देखते हैं कि यह मान लेते हैं कि यह एक्सल हो गया, एक्सल, एक्सल पर मान लेते हैं कि यहाँ पर एक चक्का बैठा दीजिए, ठीक है, और चक्का के बाहर थोड़ा सा यह थोड़ा सा टेपर होता है, ठीक है ना, और यहाँ पर क्या होता है, बेयरिंग होता है, ठीक है।
बेयरिंग थोड़ा सा टेपर होता है और यहाँ पर बेयरिंग लगा होता है, ठीक है। तो जिस भाग पर, क्वेश्चन इसको दूसरे तरीका से भी पूछा जा सकता है कि जिस भाग पर नहीं, इस तरह क्वेश्चन आता है कि एक्सल के एकीकृत भाग को, एक्सल के एकीकृत भाग को क्या कहते हैं? तो जनरल कहते हैं। क्या कहते हैं? जनरल कहते हैं। एक्सल के एकीकृत भाग, एकीकृत का मतलब यह हो गया कि जन एक्सल के जो लास्ट छोर होते हैं जिस पर हम लोग बेयरिंग चढ़ाते हैं उसको हम क्या कहते हैं? तो जनरल कहते हैं। क्या कहते हैं? जनरल कहते हैं, ठीक है। तो इसी का आकार पूछ रहा है, तो 120 से 113 एम एम इसका यहां से यहां तक जो है इसकी लंबाई हो गया, ठीक है ना। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या आता है कि थोड़ा सा टेपर होता है, हल्का नाम अंतरा टेपर होता है, इसलिए टेपर होता है ताकि आसानी से हमारा बेयरिंग चढ़ जाए, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है कि टेपर कितना होता है, तो 0.0015 से 0.00, हम्म, यहाँ पर 10, ठीक है, यानी 10, ठीक है। यह टेपर इतना होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह डीपली हो गया, ठीक है। क्वेश्चन आता है कि जनरल में टेपर कितना होता है, तो 0.0015 से 0.0010 mm, ठीक है, यह यह टेपर होता है, ठीक है ना। तो यह बहुत डीपली क्वेश्चन हो गया, ठीक है ना। देखिए क्वेश्चन और PDF सबके लिए वही होता है, ठीक है ना, लेकिन जैसे जैसे आपका पोस्ट बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपका मतलब स्टैंडर्ड जो है बढ़ता जाता है, ठीक है। जैसे हम आपको क्वेश्चन बताते हैं, जैसे मान लेते हैं कि अगर हेल्पर है, हेल्पर टू टेक्नीशियन, तो उसके लिए सिंपल सा अगर क्वेश्चन करे, अगर स्पीड सेंसर के बारे में बात करें तो उससे खाली इतना ही बोलेगा कि एक कोच में कितने स्पीड सेंसर लगे होते हैं, ठीक। तो आप जानते हैं कि प्रत्येक एक्सल पर स्पीड सेंसर लगे होते हैं, अर्थात एक कोच में 4 स्पीड सेंसर लगे होते हैं। लेकिन आप जेई के लिए आपका पोस्ट अगर बढ़ जाता है तो उससे थोड़ा सा और डीपली चला जाता है कि स्पीड सेंसर और फोनिक व्हील के बीच में कितने गैप होते हैं, नहीं तो पॉइंट नौ से one point four M M के बीच गैप होते हैं। लेकिन AME या ए, AWM के लिए उससे भी डीपली चला जाता है कि फोनिक व्हील में कितने दांते होते हैं, तो, तो उसमें 80 दांते होते हैं, ठीक है। तो हमको कहने का मतलब है कि सबके लिए PDF वही है, लेकिन जैसे जैसे आपका पोस्ट का जो है बढ़ते जाता है वैसे थोड़ा डीपली में क्वेश्चन जाते जाता है। ये ना कि हेल्पर टेक्नीशियन के लिए अलग PDF है, जेई के लिए अलग है, या और AWM की तैयारी के लिए उसके लिए PDF अलग है, ठीक है ना। सबके लिए वही है, लेकिन थोड़ा सा स्टैंडर्ड जो है बढ़ते जाता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो अब आगे आ गया कैसनो भाई, कैसनो बाईस एच एस बोगी में सहन स्प्रिंग की नाममात्र मुक्त ऊंचाई। देखिए अभी इसमें भी हाइट ही पूछ रहा है कैसनो बोगी का सतासी नंबर में, ठीक है, तो यह दो सौ तिरानवे हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, डी नंबर में जो दिया है, कह रहा है कि उप शक्तियां सी एम, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, C M M D Y, D Y का मतलब होता है डिप्टी, ठीक है, सी एम एम, ठीक है, डिपो मोटर वाहन सामग्री चांडलिंग उपकरण संयंत्र, संयंत्र का मतलब मशीनरी एंड प्लांट और कार्य उपकरण इत्यादि मरम्मत और रख रखाव मंजूरी के लिए सीमित है। मतलब कितना इस मरम्मत के लिए कितना रुपया तक के सीएमएम साहब जो है साइन कर सकते हैं, पास कर सकते हैं, इसके लिए यह क्वेश्चन दिया है, ठीक है। तो 22 नंबर बी नंबर में देखिए पच्चीस हजार रुपया तक जो है डी वाई सी एम एम जो है वह ये सब जितना भी हो गया उप उपकरण मशीनरी एंड प्लांट या क्या लिखा है उपकरण मरम्मत रख रखाव सबके लिए इतना बात जानिए कि सी एम एम पच्चीस हजार रुपया से ज़्यादा तक के कोई भी चीज़ पास नहीं कर सकते हैं, साइन नहीं कर सकते हैं, ठीक। उनका लिमिट जो है पचास पच्चीस हजार। आगे बढ़ते हैं, आचरण नियम मादक पेय और नशीली दवाओं का सेवन, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेल आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ, रेल आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ जो मैं पीडीएफ दिया हूं उसमें जाकर के उससे पढ़ेंगे, बहुत ही डिटेल में मैं उसमें टाइपिंग करवा करके अच्छा से मैंने बनाया है। और या जो भाई पीडीएफ नहीं लिया वो मेरे वीडियो को जाकर देखेंगे, उसमें पूरा डिटेल उससे बताया गया है, ठीक है। तो इतना जानिए कि मादक पेय और नशीली दवाओं का सेवन जो है रूल बाईस के अनुसार नहीं करना है, नहीं तो सरकार कोई जिम्मेवार नहीं लेगा। आप दारू या कोई भी पी करके आप कार्यस्थल पर जाते हैं, कोई दुर्घटना होती है तो उसका जो है सरकार कोई जिम्मेवारी नहीं लेगा, वो रूल बाईस में लिखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। LHB कोच की छत के ऊपर ऊंचाई कितनी होती है? चालीस उनचालीस, ठीक है, चालीस उनचालीस। LHB dimension वाला पीडीएफ जाकर पढ़ेंगे, उसमें सब दिया हुआ है कि इसमें तो चालीस उनचालीस जो है ये सीसीएन को छोड़कर यानी जितने भी जनरल सब होते हैं उसके लिए दिया गया है, ठीक है। अब ये सीसीएन का कितना होता है, डबल डेकर का ऊंचाई कितना होता है, ठीक है, इस सबके जो है लिए आप LHB dimension वाला वीडियो देखें या मेरे चैनल पर जाकर के वीडियो में या प्लेलिस्ट में जाकर के देखें, और नहीं तो पीडीएफ पढ़ें। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक क्या लिखा है, एवर ब्रेक सिस्टम में ब्रेक तब लागू होना चाहिए जब बीपी में वायु नली की गिरावट, ठीक है। कह रहा है कि ब्रेक कब लागू, मतलब कब लगेगा, तो देखिए ब्रेक कब लगना चाहिए और कब ब्रेक नहीं लगना चाहिए, इसके बारे में दोनों में इसमें क्वेश्चन दिया आपके सामने मिलेगा। सेंसिटिविटी टेस्ट और इनसेंसिटिविटी टेस्ट इसी को कहा जाता है, ठीक है। तो ब्रेक जो है क्या कह रहा है, लागू होना चाहिए, ब्रेक लागू होना चाहिए अर्थात ब्रेक लगना चाहिए जब मतलब कि बीसी में अर्थात ब्रेक सिस्टम लिखा है यहाँ पर, ब्रेक सिस्टम में ब्रेक लागू होना चाहिए जब बीपी का दबाव, ठीक है, बीपी में दबाव कितना होगा तब ब्रेक लागू होना चाहिए, तो पॉइंट छः के जी पर C M square in six second, यानी छः सेकेंड में छः के जी, पॉइंट छः के जी पर सी एम स्क्वायर जब बीपी का दबाव होगा तो ब्रेक जो है लगना चाहिए, ठीक है। और वहीं रहा था ब्रेक नहीं लगना चाहिए, आगे मिलेगा आपको कि तीन के जी पर साठ सेकेंड, आगे मिलेगा क्वेश्चन हम बताएंगे आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। बानवे में आठ ब्रेक सिस्टम में कंट्रोल रिजर्वायर, ठीक है, कंट्रोल रिजर्वायर जो है इसका काम क्या है, यही आपसे क्वेश्चन कर रहा है। कंट्रोल रिजर्वायर का काम क्या है, तो टू कंट्रोल ब्रेक सिस्टम, मतलब कि ब्रेक सिस्टम को कंट्रोल रिजर्वायर जो है कंट्रोल करता है, ठीक है। अब इससे क्वेश्चन आ जाता है कि इसको बोलते हैं सीआर, कंट्रोल रिजर्वायर, ठीक है, सीआर। तो सीआर सीआर का क्वेश्चन आता है कि सीआर की क्षमता कितना होता है, ठीक है। तो सीआर की क्षमता जो है छह लीटर होता है, और किसमें होता है? आप कहिए कि नहीं सर नौ लीटर होता है, कोई कहेगा कि नहीं छह लीटर होता है। तो देखिए यहाँ पर L H B, L H B और गुड्स मतलब कि wagon, ठीक है, इसमें जो है छह लीटर होता है, ठीक है। और ICF, आईसी, ICF जो होता है इसमें नौ लीटर होता है, ठीक है। लेकिन आप कहिए कि नहीं सर आप ICF में भी छः लीटर ही होता है। तो मैं दोनों बात बता रहा हूं, आप जैसे कहिए वैसा आप अपना नोट्स तैयार करेंगे। देखिए जो C&W वाला क्वेश्चन जो पढ़ेंगे राजीव महाजन का या अदर कोई भी बुक में, तो बुक में जहां पर थ्योरी जहां पर लिखा हुआ है वहां पर आपको नौ लीटर ICF में मिलेगा, ठीक है, ठीक है, नौ लीटर मिलेगा। लेकिन आप क्या बोलते हैं, जब एग्जाम कहीं के, जैसे आपका आपके सामने जो मैंने क्वेश्चन जो रखा है इस टाइप का अदर जोन में कहीं कहीं एग्जाम हो जाते हैं और एग्जाम में यह क्वेश्चन आ जाता है कि सीआर की क्षमता कितना होता है, और एग्जाम होने के कुछ दिन के बाद वहां से आंसर जारी किया जाता है, ठीक है। तो जब आंसर जारी किया जाता है उसमें अगर चेक कराया जाता है तो ICF का नौ लीटर चेक कराया जाता है, ठीक है। और मैं आज भी कंफ्यूज में हूँ कि जब थ्योरी में जब नौ लीटर दिया है तो फिर एग्जाम होता है उसमें जो आंसर जारी किया जाता है तो उसमें नौ लीटर की जगह पर छः लीटर चेक कराया जाता है ICF के लिए, ठीक है। तो मैंने दोनों बात बता दिया, चेक कराया जाता है छः लीटर, थ्योरी में दिया है नौ लीटर, लेकिन मुझसे पूछिएगा तो हम नौ लीटर मारेंगे, हमारे समझ से नौ लीटर होगा क्योंकि मैं थ्योरी को मानूंगा, ठीक है। और LHB और गुड्स में जो है छः लीटर होता है, ये कन्फर्म है, ठीक है, सीआर की क्षमता, ठीक है। और सीआर के बारे में अगर लिखें तो सीआर एंड बीपी का प्रेशर जो है पाँच केजी होता है, एआर, एआर एंड एफपी का प्रेशर जो है छः केजी पर सीएम स्क्वायर होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तिरानवे नंबर क्वेश्चन में क्या करें कि वायु दाब किलोमीटर परीक्षण के लिए टेस्ट प्लेट का व्यास, ठीक है, तो इसका बी हो जाएगा सात पॉइंट पांच, ठीक है। देखिए यह क्वेश्चन कुछ अलग ढंग का है, आप इसको रट लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। चौरानवे, अधिकतम ब्रेक रिलीज के बाद बीसी में वायु दाब, ठीक है। और देखिए ब्रेक रिलीज के समय में कह रहा है कि ब्रेक वायु दाब कितना हो जाएगा प्रेशर, तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, ठीक। देखिए आपका क्वेश्चन आ गया, एयर ब्रेक सिस्टम में बीपी में हवा के दबाव गिरावट की दर ब्रेक नहीं लगना चाहिए, तो कितना 0.3 केजी पर सीएम स्क्वायर इन 60 सेकेंड, ठीक है। ब्रेक लगना चाहिए उधर कितना था, ब्रेक लगना चाहिए कब, जब 0.6 केजी पर सीएम स्क्वायर इन 6 सेकेंड में ब्रेक लगना चाहिए, और 0.3 केजी इन 60 सेकेंड जब रहे तो ब्रेक नहीं लगना चाहिए। यह इनसेंसिटिविटी टेस्ट हो गया, वो सेंसिटिविटी टेस्ट था और यह इनसेंसिटिविटी टेस्ट इसी को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर छियानवे में क्या कर रहा है कि बीबीजेडसी वैगन का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है। देखिए बीबीजेडसी पिस्टन स्ट्रोक जो है, फर्स्ट जब मैंने वीडियो मैंने शुरू किया है, शुरू में इक्यावन नंबर क्वेश्चन, उसमें मैंने सारे के सारे किसका कितना होता है सब डिटेल में बताया है। वीडियो को बैक करके जा करके देखें। शुरू के एकदम फर्स्ट क्वेश्चन इक्यावन नंबर क्वेश्चन से मैंने शुरू किया है, उसमें बीसीएन बॉक्सन सबको मैंने बताया है कि पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है, ठीक है। फिर यहाँ बताऊँ वहाँ भी बता, वीडियो लंबे हो जाएंगे, ठीक। इसका बी नंबर आंसर था। आगे बढ़ते हैं, संतानवे में क्या करा है कि रेल आचरण, रेल सेवक आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ नियम तीन के ए किससे संबंधित है, ठीक है, किससे संबंधित है, तो तत्परता और शिष्टाचार से, जो बी नंबर में आप देख रहे हैं, ठीक है, तत्परता और शिष्टाचार से। देखिए रेल आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ है, आप एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो या नहीं तैयारी कर रहे हो, फिर भी आप रेल आचरण नियम उन्नीस सौ छियासठ और डी एंड ए आर जो दिया है रेलवे एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस या डी एंड आर उन्नीस सौ अड़सठ जो है, ये सब पढ़ लेना चाहिए या वीडियो को जरूर देखना चाहिए जाकर के, इन नियम को जानना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अंठानवे में है कि ब्रेक जारी होने के बाद ब्रेक सिलेंडर को सहायक जलाशय से अलग करता है। कौन अलग करता है, तो यह डीबी करता है, अर्थात डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व जो है अलग करता है। आगे बढ़ते हैं, डीबी के बारे में मैंने डिटेल ऊपर बताया है कि डीबी को ब्रेकिंग सिस्टम का माइंड कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, AC ICA, AC ICF RCF coach की अधिकतम धुरी का भार। देखिए अधिकतम धुरी का भार एसी अगर होगा तो सोलह पॉइंट टू फाइव, हाँ सोलह दशमलव पच्चीस यानी टू फाइव। अगर नॉन एसी अगर कहें नॉन एसी तो तेरह टन होता है, ठीक है। एसी कहे तो सोलह दशमलव दो पाँच टन और नॉन एसी कहे तो तेरह टन होता है, ठीक है। और इसी, इसी में एक डीपली क्वेश्चन जो हर जगह आपको खोजते खोजते मर जाइएगा नहीं मिलेगा, ये क्वेश्चन आता है कि एक्सल के मध्य में, एक्सल के मध्य में कोच का जो लोड होता है, कुल लोड जो होता है एक्सल पर, उसका कितना प्रतिशत एक्सल के मध्य में होता है, तो ये जो है दस प्रतिशत होता है। एक्सल पर जो कुल लोड जनमे करता है कि एक्सल के एकीकृत भाग जो जनरल होता है और उस पर बेयरिंग लगे होते हैं, इस पर डैशपॉट होता है, इसी पर तो वजन होता है या साइड बैरियर पर होता है, ठीक है ना। तो साइड बैरियर ट्रांसमिट करके इस पर लाता है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर मध्य में अगर पूछ दे कि एक्सल के मध्य में कुल वजन का कितना प्रतिशत होता है, तो दस प्रतिशत होता है। बहुत कम ही में देखने को मिलता है भैया, इसलिए इसको जरूर लिख लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं सौ नंबर में, एफ आर पी से क्या समझते हैं, तो एफ आर पी का मतलब हो जाता है fibre reinforced plastic, fibre reinforced plastic. देखिए कहाँ लिखा हुआ है, फाइबर रेनफोर्सेड प्लास्टिक, यानी बी नंबर में लिखा हुआ है, ठीक है। तब कहिएगा कि फाइबर एनफोर्सेड प्लास्टिक कहाँ है सर, हमको थोड़ा दिखाइए। तो फाइबर एनफोर्सेड प्लास्टिक देखते हैं कि पहले ICF में जो आप पहले सफर करते थे तो अंदर से जो है प्लाई लगाया रहता था, ठीक है। लेकिन आज LHB में आप सफर कर रहे हैं तो अंदर देख रहे हैं ना, अंदर से प्लाई के जगह पर क्या लगा, कितना चिकना रहता है, एकदम लगता है कि प्लास्टिक है कि हार्ड प्लास्टिक है, कुछ ऐसी टाइप से मतलब लगा रहता है, एकदम चिकना सा। क्या LHB की बोगी यानी कोच के अंदर तो आप देखते हैं ना कितना चिकना होता है, वही एफआरपी है, फाइबर एनफोर्सेड प्लास्टिक, जो फायर रिटार्टेड होता है, यानी अग्निरोधी होता है, जल्दी आग भी नहीं पकड़ता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आता है कि फाइव रिटार्टेड का मतलब क्या होता है, तो फाइव रिटार्टेड का मतलब होता है अग्निरोधी। फायर प्रूफ नहीं मारिएगा, फायर रिटार्टेड यानी अग्निरोधी। फायर प्रूफ का मतलब हो गया कि आज आग लगबे पकड़बे नहीं करेगा, वैसा नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। लक्षद्वीप किसके अंतर्गत आता है? आ गया राजभाषा का क्वेश्चन मेरे भाई। तो यह जो है सी रीजन में आता है, ठीक है ना। पहले मैं इस रीजन के बारे में बता दूं, फिर उसके बाद में देखिए, पंगु दमन महा चंडी दादर नगर को फा चंडी, ठीक है। तो पंगु दमन महाचंडी दादर नगर को खा चंडी, खा खा मतलब कि बी क्षेत्र यानी ख क्षेत्र, ठीक है। तो प से पंजाब, गु से गुजरात, दमन माने दमन और दमन दीव, महा माने महाराष्ट्र, चंडी माने चंडीगढ़, दादर और नगर हवेली को खा चंडी मतलब कि ख क्षेत्र में। जितना भी देख रहे हैं पंजाब, गुजरात, दमन दीव, महाराष्ट्र, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली, ये सब जो है ख क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। और ये क्षेत्र में वो आते हैं, क क्षेत्र में वो आते हैं जिसका भाषा शुद्ध हिंदी है, ठीक है। जैसे यूपी बिहार हो गया, राजस्थान, जितने भी आप देख रहे हैं ये सब जो है शुद्ध हिंदी बोला जाता है, वहाँ पर हिंदी से कोई अदर मिला जुला नहीं भाषा होता है, उसको जो है आप जानबे करते हैं कहाँ कहाँ शुद्ध हिंदी बोला जाता है। ये जो है ए रीजन में हो गया। बी क्षेत्र उसे कहा जाता है बी रीजन, जिसमें हिंदी से मिला जुला कुछ क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कर रहा है, कुछ भाषा को हिंदी में मिला दीजिए। जैसे पंजाब, यहाँ पर हमने लिखा कि पंगु दमन महाचंडी, यानी पंजाब, गुजरात, दमन और दीव, महाराष्ट्र में हिंदी में ही मिला रहता कुछ टूटा फूटा भाषा, उसको बी क्षेत्र में। और सी क्षेत्र में वैसे स्टेट को रखा गया है जो हिंदी से बिल्कुल अलग है। जैसे पश्चिम बंगाल में बांग्ला भाषा बोला जाता है, आप जानबे करते हैं, सबको समझ में नहीं आता है। दक्षिण भारत में तमिलनाडु में, कर्नाटक, केरल, सब अलग अलग कन्नड़ उन्नड़ बोला जाता है, वो हिंदी से बिल्कुल अलग है, इसलिए उसको सबको सी रीजन में रखा गया है, ठीक है ना। तो आपको यह जो है इतना भी याद रहेगा तो आपको लगभग लगभग अस्सी परसेंट आप मार लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ इसलिए क्लियर किया हूं कि इस पर जो भी क्वेश्चन आएगा मैं धड़ाम दे बोल दूंगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं कि निबंध भाषा और नोटिस प्रारूप प्रतियोगिता में भाग लेने वाले गैर हिंदी, देखिए यहाँ पर लिखा है गैर हिंदी, गैर गैर जो हिंदी नहीं जानते हैं, हिंदी से अलग अलग हैं, दक्षिण भारत वाले कर्मचारी के द्वारा दिए जाने वाले अनुग्रह अंकों का प्रतिशत क्या है? तो दस प्रतिशत है। जो हिंदी नहीं जानते हैं, हिंदी अगर मान लेते हैं भाषण वाषण नोटिस वोटिस कुछ भी अगर प्रतियोगिता में भाग लेते हैं तो उनको दस प्रतिशत जो है ग्रेस दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर गैर हिंदी की बात था। तीन नंबर में लिखिए, प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो बीजी खेर, जो ए नंबर में देख रहे हैं श्री बाल गंगाधर खेर, बीजी खेर थे प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष। ठीक, तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में गठित प्रथम रेलवे हिंदी सलाहकार समिति के अध्यक्ष किस अध्यक्षता किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई। यह श्री ललित नारायण कै नंबर में है? ललित नारायण सी नंबर में है। ठीक है, ललित नारायण मिश्रा जी थे। ठीक है, इन पर बहुत सारे ए, मतलब चीज चीज क्या बोले, मतलब कि जैसे कि हॉस्पिटल, रेलवे हॉस्पिटल या बहुत चीज़ ऐसा बहुत रेलवे में भी देखा जाएगा, जैसे गोरखपुर में ललित नारायण मिश्र हॉस्पिटल, ठीक है, इनके नाम पर बहुत चीज़ रेलवे में है, खोला गया है। ठीक है, तो ललित नारायण मिश्र जो जो थे उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रथम गठित रेलवे सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे। समझे कि नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए मेरे भाई, हम जान रहे हैं कि मेरे भाई मेरे दोस्त जो है समझदार हैं। आगे बढ़ते हैं। केंद्र सरकार के कर्मचारी वार्षिक कार्यक्रम के अनुसार किस क्रम में विज्ञापन, निविदा, सूचना इत्यादि समाचार पत्रों को कार्यालय में प्रकाशित किया जाता है? देखिए, निविदा का मतलब टेंडर वगैरह हो गया, मतलब विज्ञापन वगैरह किसमें सूचित किया जाता है? तो हिंदी और अंग्रेजी। ठीक है, हिंदी और अंग्रेजी और क्या लिखा है, बी बिलंगुल फॉर्म। ठीक है ना, देखिएगा सी इसका आंसर है। ठीक है, हिंदी अंग्रेजी तो इसमें भी दिया हुआ है, हिंदी अंग्रेजी द्विभाषी रूप में। ठीक है, लेकिन इसका आंसर सी है, हिंदी अंग्रेजी बिलिंगुअल फॉर्म। ठीक है, यह इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। छह नंबर में चंडीगढ़ किस क्षेत्र में आता है? पंगु महाचंडी या दादर नगर को खा चंडी, अर्थात ख क्षेत्र में, अर्थात बी क्षेत्र में आते हैं। ठीक है, अभी हमने ऊपर बताया। चलिए आगे बढ़ते हैं। सात नंबर में है कि गैर हिंदी भाषी प्रतियोगिता के किस क्षेत्र में हिंदी निबंध, वाक्य, नोटिस और प्रारूपण प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए ग्रेस मार्क्स दिया जाता है। हमने अभी ऊपर बताया कि 10 प्रतिशत उनको ग्रेस मार्क्स जो है दिया जाता है। किनको? गैर हिंदी भाषी वाले को। तो गैर हिंदी भाषी कौन है? जो हिंदी से बिल्कुल अलग है, जो सी रीजन में आते हैं, ग क्षेत्र में आते हैं, दक्षिण भारत के जो लोग हैं या पूर्व में भी लोग हैं, असम है और बंगाल वगैरह है, ठीक है ना, जो हिंदी बिल्कुल नहीं जानते हैं, उन लोगों के लिए जो है ग्रेस मार्क्स दिया जाता है दस प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं।
आठ में है कि वे अधिकारी जिनकी मातृभाषा दक्षिण भारतीय भाषा है, देखिए वे अधिकारी जिनकी मातृभाषा दक्षिण भारतीय है, मतलब कि दक्षिण का है, तो वह किस पाठ्यक्रम में प्रवेश लेंगे? जब हिंदी जानते नहीं है तो प्रबोध प्रवीण प्राज्ञ, तो प्रबोध क्या होता है? सबसे शुरुआती का कोर्स होता है, तो क्या जाएंगे? प्रबोधे में ना जाएंगे मेरे भाई, तो प्रबोध लेंगे शुरुआती वाला, ये नंबर में जो आपको आंसर दिया हुआ है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। नौ नंबर में क्या दिया है कि नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति की अध्यक्षता क्या है, ठीक है। तो नगर राज राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठक जो है छह महीना में एक बार होता है, जो डी नंबर में दिया है। राजभाषा वाला जो मेरा PDF है उसमें जाकर पढ़ेंगे कि राजभाषा, नगर राजभाषा, ठीक है, संसदीय राजभाषा समिति की बैठक कितना दिन पर होता है, ठीक है, सब उसमें दिया हुआ है, ठीक है। लोकल जो होता है मंडल के आधार पर उसमें कितना दिन पर होता है, मैं यहाँ भी बता सकता था लेकिन नहीं बताऊंगा, इसलिए कि मेरा वीडियो या PDF जाकर के राजभाषा वाला पढ़ेंगे, उसमें पूरा डिटेल दिया हुआ है, ठीक है। आगे दस नंबर में हर साल हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, कमेंट सेक्शन में आप दीजिए, इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा कि हर साल हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। अब मेरा वीडियो कैसा लगा यह जरूर मेरे भाई कमेंट में लिखिएगा, क्योंकि इतना मेहनत से इतना बोल बोल करके मेरा गला दुखा गया <clears throat> लेकिन आप जो है केवल जो है इसको लाइक और शेयर एक बार जरूर कर दें, यहाँ तक वीडियो में आप बने हैं तो, ठीक है। और मुझसे जुड़ने के लिए या LDCE JE AWM या हेल्पर टू टेक्नीशियन की तैयारी के लिए या TEST SERIES में भाग लेने के लिए या मुझसे गाइडलाइन हर तरह का आपको सजेशन देने के लिए मेरा WhatsApp नंबर है छियानवे तिरानवे सत्तावन चौदह छब्बीस। इस पर आप लोग मैसेज करके आप लोग मतलब कि PDF प्राप्त कर सकते हैं। LDCE JE AWM के जितने भी मटेरियल की आवश्यक आवश्यकताएं होता है, चाहे वो C&W में हो या वर्कशॉप में हो या wagon वाले वर्कशॉप में या कैरेज में हो, सबके लिए, ठीक है। पास पीटीओ लीव इंसेंटिव जितने भी होते हैं सारे के सारे उनको PDF यहाँ से प्राप्त कराया जाएगा, ठीक है। लेकिन इस व्हाट्सएप पर मैसेज भेजने से पहले इस व्हाट्सएप को जब सेव करेंगे इस क्वेश्चन नंबर को, तो इस पर जो फोटो लगा होगा उस फोटो को ध्यान से पहले पढ़ेंगे, रूल रेगुलेशन उसमें लिखा हुआ है, तब उसके बाद में आप मैसेज करेंगे, ठीक है। चलिए मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। यह वीडियो कैसा लगा मेरे भाई जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ताकि मेरा भी उत्साह बढ़े कि हाँ भाई मैं वीडियो बनाया तो फिर कैसा बना। चलिए, जय हिंद, जय भारत।